हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं Sabse Bada Hamla का अगला भाग। तभी जैदी और महाजन वहाँ पहुँचे। तीन चाकू और एक छुरा मिला है मांस काटने वाला। ठीक है, देवराज चौहान ने कहा। अब हम एक एक के परिवार वालों को बुलाएँगे और टीवी पर दिखाने के लिए यातना का दृश्य कैमरे में शूट करेंगे। मोना चौधरी, तुम इन पर निगरानी रखोगी। ये काम मैं जैदी और महाजन के साथ करूँगा, कहकर देवराज चौहान खाली किए कमरे में जा पहुँचा। वहाँ उस्मान अपना कैमरा सेट कर चुका था। लाइटें किसी तरह दीवारों में लटका दी थी। वहाँ अब तीव्र रोशनी हो रही थी। देवराज चौहान, जैदी और महाजन के चेहरों पर कपड़ा लिपटा था। चूँकि मोना चौधरी ने कैमरे के सामने नहीं जाना था, इसलिए उसने अपने चेहरे से कपड़ा उतार दिया था। तैयार उस्मान? पूरी तरह। देवराज चौहान ने जैदी को देखकर कहा, जाओ, सबसे पहले असलम के परिवार वालों को लाओ। पूछो कि असलम के घर वाले कौन है। मोना चौधरी से कहो। जैदी कमरे से बाहर निकल गया। इस खबर से सनसनी फैल जाएगी देवराज चौहान, उस्मान कह उठा। मुझे सनसनी नहीं फैलानी, मुझे अपने देश के लोगों को बचाना है, देवराज चौहान गुर्रा उठा। इंडिया, दिल्ली के साउथ एक्सटेंशन का रॉयल नाइट क्लब, दिन के ग्यारह बजे। नवाब ने नशे वाला बैग बंद करके एक तरफ सरकाया और उठ खड़ा हुआ। चारों तरफ नजरें घुमाई, उसकी आंखें लाल सुर्ख हो रही थी, चेहरा नशे से तमतमा रहा था। अदनान और खान गन थामे बंधकों के बीच टहल रहे थे, जो कि सहमे से बैठे थे। अब बंधकों के चेहरों पर भी भरपूर थकान दिखाई दे रही थी। तीसरा दिन था आज। ऐसा वक्त उन्होंने कभी बिताया नहीं था और बिताएंगे भी नहीं। सच बात तो ये थी कि अदनान, नवाब, शाहिद और खान भी थकना शुरू हो चुके थे। अब बात बात पर उन पर झल्लाहट, खींच सवार हो रही थी। माथे के बल और चेहरे पर गुस्से की लकीरें जैसे स्थायी होती जा रही थी। शाहिद इस वक्त ऊपर सीढ़ियों के दरवाजे पर नज़र रख रहा था। नशे में सिर से पाँव तक भरा नवाब आगे बढ़ता कह उठा, वक्त क्या हुआ है? ग्यारह बजे खान बोला। ग्यारह? नवाब ने गन को कंधे पर लटकाते हुए कहा, तो ग्यारह बज गए? खान ने अदनान पर निगाह डाली। अदनान के होठ भिज गए थे। अली और लीडर झूठे हैं साले। नवाब नशे की मस्ती में कह उठा, नवाब! खान के माथे पर बल पड़े। क्या है, ऊंचा क्यों बोलता है? नवाब ने खान को देखा। होश में आ, कैसी बातें करता? मैं ठीक कह रहा हूँ, तू समझ नहीं रहा। नवाब हौले से हंसा। उन्होंने क्या गलत कहा हमसे? अदनान ने आंखें सिकोड़ कर पूछा। अली और लीडर दोनों ने ही हमसे कई बार कहा कि भारत सरकार हमारी मांगें फ़ौरन मांग लेगी, अगर हमारे पास बंधक हुए तो। अब देख लो, बंधक हैं हमारे पास। तीनों दलों के पास बंधक हैं। ढाई सौ लोग तो बंधक होंगे ही कुल मिलाकर हमारे पास। छः की रात बीती, सात की रात बीती, आठ की रात बीती और नौ की सुबह हो गई। ग्यारह बज गए, परंतु हमारी मांगें नहीं मानी गई। उन्होंने कहा था कि नौ दस तक वे हमें फ़ोन करके बताएंगे कि क्या हालात हैं, परंतु उनका फ़ोन नहीं आया। भारत सरकार बंधकों की परवाह नहीं कर रही। मेरे ख्याल में वे कुछ करने वाले हैं। मुझे ये खामोशी ठीक नहीं लग रही। हो सकता है वो बाहर हम पर हमले की तैयारी कर रहे हों। अली और लीडर ने हमें धोखे में रखा है कि मैं तेरी बात से सहमत नहीं हूँ, अदनान भिचे स्वर में कह उठा। क्यों? भारत सरकार बंधकों की चिंता ज़रूर करेगी। ढाई सौ लोग हैं तीनों दलों के पास। ये कोई मजाक नहीं हो रहा। उन्हें हमारी मांगें पूरी करनी होंगी। अदनान गन वाला हाथ हिलाते कठोर स्वर में कह उठा। अगर अगले कुछ मिनटों में उन्होंने हमला कर दिया तो? नवाब जहरीले अंदाज में हंसा। तूने सुना नहीं कि मैंने क्या कहा? भारत सरकार हमारी मांगें ज़रूर। तो अभी तक हमें फ़ोन क्यों नहीं आया? क्या तीन दिन से वो फैसला नहीं कर सके कि उन्हें क्या करना है? नवाब ने कड़वे स्वर में कहा। इतनी देर लगा देना उनकी किसी चाल का ही हिस्सा है। अदनान तू नवाब की बात ठीक लग रही है मुझे, खान कह उठा। तू इसकी बातों में? ये ठीक हो सकता है अदनान, खान ने कठोर स्वर में कहा। भारत सरकार हमारे खिलाफ कोई षड्यंत्र रच रही हो सकती है। हमें हिंदुस्तान को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। देर लगना उसी षड्यंत्र का हिस्सा हो सकता है। अदनान के होठ भिज गए। नवाब ने नशे से भरी वहशी निगाह बंदूकों पर डालकर कहा, ये सब मरने वाले हैं। कोई कुछ ना बोला। सन्नाटा छा गया। मौत से भरा सन्नाटा। बंदूकों में बैठा सोहन लाल खिसक कर जगमोहन के पास आ गया था। पास ही बैठा था। ये हमें मारने का प्लान बना रहे हैं, सोहन लाल दबे स्वर में बोला। जगमोहन शांत नज़रों से हर तरफ़ देख रहा था। तेरे पास रिवॉल्वर है, उसका इस्तेमाल कर, सोहन लाल ने उसी लहजे में कहा। जगमोहन ने सोहनलाल को देखा। सोहनलाल ने सहमति से सिर हिलाया। अदनान ने सैटेलाइट फ़ोन कानों से लगा लिया। दूसरी तरफ़ बेल जाने लगी थी। मैं करूँ बात? अदनान ने हाथ के इशारे से उसे वहीं रहने को कहा। तभी अदनान के कानों में खुराना की आवाज़ पड़ी। हेलो, क्यों कुत्ते? अदनान गुर्रा उठा। तूने फ़ोन नहीं किया? मारना शुरू करें बंदकों को? लाशें बाहर फेंके क्या? हम तुम्हारे काम में ही तो लगे हुए हैं। खुराना का शांत स्वर कानों में पड़ा। हमारा क्या काम? उन चारों आतंकवादियों को जेल से निकाला जा रहा है। रहमान, बुंदू खान, तौफीक और सुलेमान पिद्दा को। सच कह रहे हो? अदनान गुर्राया। मैं झूठ क्यों कहूँगा? ये बात हमें कैसे पता चले? अदनान ने दांत भींच कर कहा। ये तुम जानो। भारत सरकार चारों को तिहाड़ जेल से निकालकर तुम लोगों के कहे मुताबिक कश्मीर की तरफ़ से सीमा पार करा देगी। कई बड़े अधिकारी इस काम में लग चुके हैं। आधा घंटा पहले ही वो जेल पहुँचे हैं। अगर ये बात गलत हुई तो? गलत क्यों होगी? भारत सरकार तुम लोगों की मांगें मान रही है। उन चारों आतंकवादियों के विमान से कश्मीर ले जाया जाएगा। मेरे ख्याल में शाम चार बजे तक उन चारों को सीमा पार करा दी जाएगी। खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। अदनान के चेहरे पर राहत के भाव उभरे। बंधक कैसे हैं? वो ठीक हालत में है जैसे पहले थे। याद रखना, बंधकों को कोई नुकसान न पहुँचे। तुम्हारी सरकार हमारी मांगें मान रही है तो हम बंधकों को नुकसान क्यों पहुंचाएँगे? कुछ ही देर में बंधकों के लिए खाना दरवाजे के बाहर रख दिया जाएगा। मैं तुम्हें फ़ोन पर बता दूँगा। बंधकों को खाना खिला देना और शाम तक बंधकों को छोड़कर चले जाना। तुम्हारी सलाह की ज़रूरत नहीं, हम जानते हैं कि हमें क्या करना है। अदनान ने क्रूर स्वर में कहा और फ़ोन बंद करके ऊँचे स्वर में क्या उठा। खुशखबरी है, भारत सरकार ने हमारी मांगें मान ली हैं। वो हमारे चारों साथियों को जेल से निकाल रहे हैं। विमान में बैठाकर उन्हें कश्मीर ले जाकर सीमा पार करा दी जाएगी। चार बजे तक ये काम हो जाएगा। ये सुनकर बंधकों के चेहरे पर खुशी और चैन की मुस्कान दौड़ गई। सोहनलाल, नानी और जगमोहन की नज़रें मिली। खान खुशी से ठहाका लगाकर कह उठा, ये तो कमाल हो गया। परंतु आँखें सिकोड़े नवाब तीखे स्वर में क्या उठा, ज़्यादा खुश मत हो। क्यों? खान ने उसे देखा। अभी काम हुआ नहीं है, क्या पता हमसे झूठ कहा जा रहा हो। ये बात झूठी नहीं हो सकती, अदनान बोला, क्योंकि ये झूठ ज़्यादा देर तक नहीं चल सकता। वो सच में हमारे साथियों को छोड़ रहे होंगे। मैं लीडर को ये खुशखबरी देता हूँ। अदनान नंबर मिलाने लगा। खान नवाब को देखकर मुस्कुराया। नवाब भी मुस्कुरा पड़ा। हम जीत गए नवाब, अभी नहीं। नवाब ने सिर हिलाकर कहा, जब तक हम वापस नहीं पहुँच पा, पहुँच जाते तब तक हमारा खुश होना ठीक नहीं। हम वापस पहुँच जाएँगे। लीडर ने हमारी वापसी का सारा इंतज़ाम कर रखा है। तब तक अदनान की लीडर से बात हो गई थी। मुबारक हो लीडर, अदनान मुस्कुराकर बोला, भारत सरकार ने हमारी मांगें मान ली हैं। कब? अभी फ़ोन पर बात हुई। भारत सरकार के नुमाइंदे ने कहा है कि हमारे चारों साथियों को जेल से निकाला जा रहा है। उसके बाद उन्हें विमान से कश्मीर ले जाकर सीमा पार करा दी जाएगी। अदनान की आवाज़ में खुशी के भाव थे। ये कब की बात है? लीडर की आवाज़ अदनान के कानों में पड़ी। अभी की। लीडर की तरफ़ से खामोशी रही। तुम्हें खुशी नहीं हुई? मेरे आदमी सारे मामले पर नज़र रख रहे हैं अदनान। उन्होंने तो ऐसा कुछ होने की खबर नहीं दी मुझे। उन्हें पता नहीं लगा होगा। ये असंभव सी बात है कि इतनी बड़ी बात होने हो रही है और उन्हें पता ना चले। लीडर की आवाज़ में उलझन के भाव थे। कुछ गड़बड़ है, ज़रूर कुछ गड़बड़ है। तुमसे कहा गया कि उन चारों को जेल से निकाला जा रहा है। हाँ, खुराना कहता है कि अधिकारी जेल में पहुँच चुके हैं। नहीं, ये गलत है। ऐसा कुछ होता तो मुझे खबर मिल गई होती। तुम लोग सावधान हो जाओ, लापरवाह मत होना और इस बात पर यकीन मत करना। मैं अभी पता करके तुम्हें फ़ोन करता हूँ। इसके साथ ही लीडर ने फ़ोन बंद कर दिया था। अदनान ने फ़ोन वाला हाथ नीचे किया, चेहरे पर परेशानी आ ठहरी थी। क्या हुआ? खान ने पूछा। अदनान ने खान और नवाब को देखकर कहा, लीडर कहता है कि ऐसा नहीं हो रहा। हुआ होता तो उसे पहले ही खबर मिल गई होती। नवाब और खान की नज़रें मिली। तो भारत सरकार हमसे चाल खेल रही है, खान गुर्रा उठा। मुझे ऐसा नहीं लगता। लीडर को कुछ गलती हुई है। वो सब कुछ पता करके हमें अभी फ़ोन करेगा। अदनान ने होठ भींच कर कहा, ऐसा झूठ भारत सरकार हमसे नहीं बोल सकती, जो अगले कुछ ही घंटों में खुल सकता हो। बेवकूफ़, नवाब गुर्रा उठा। क्या पता हमें ये झूठी खबर देकर वो हमें लापरवाह कर देना चाहते हो और अब हम पर हमले की तैयारी कर रहा हूँ। हमें ऐसा कहना भारत सरकार की चाल हो सकती है। अदनान दांत पीस उठा। खान का चेहरा दरिंदगी से भर उठा। साला कुछ समझ में नहीं आ रहा, अदनान ने गुर्रा कर कहा और पकड़े सैटेलाइट फ़ोन से नंबर मिलाया। किसे? खान ने दांत पीस कर पूछा। उसी कुत्ते से बात करता। वो फिर से यही बात कहेगा कि तभी खुराना का स्वर अदनान के कानों में पड़ा। हेलो, क्यों कुत्ते? अदनान दहाड़ा। क्यों कुत्ते? अदनान दहाड़ा। तो हमसे झूठ बोलता है कि हमारे चारों साथियों को छोड़ा जा रहा है? किसने कहा कि मैं झूठ बोल रहा? हमारे साथी बाहर भी हैं, वो कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा। खुराना उधर से हंस पड़ा।
बंद कर अपनी बकवास, अदनान पुनः दाड़ा। उधर से खुराना अपनी हँसी रोकते हुए कह उठा तो तुम क्या समझते हो कि भारत सरकार ये काम ढोल बजाकर करेगी कि सबको पता चल जाए? विपक्ष की पार्टियाँ ऐतराज उठाएँगी, दिल्ली को सिर पर उठा लेंगी, इसलिए ये काम बहुत ही खामोशी से गुप्त तौर पर किया जा रहा है। तुमसे चालाकी नहीं कर रहा, चार बजे तक वो चारों सीमा पार पहुँच चुके होंगे। बाहर तुम्हारे जो साथी हैं उन्हें इसलिए इस बात की खबर नहीं मिल पाई कि इस काम में बहुत ज़्यादा गोपनीयता बढ़ती जा रही है। अदनान कुछ ढीला हुआ, गहरी साँसें ली, हम पर शक मत करो, जो कहा है वो पूरी तरह सच है, हम ऐसा झूठ क्यों बोलेंगे? अदनान कुछ और ढीला पड़ा, अगर ये सब झूठ हुआ तो हम बंदूकों को गोलियों से भूनने के बाद सड़कों पर तुम खामा का ही परेशान हो रहे। अदनान ने फ़ोन बंद कर दिया, फिर गहरी सांस लेकर खान और नवाब से बोला, सब ठीक है, ये काम गोपनीयता से किया जा रहा है, कुत्ता कहता है कि यही सच है। ठीक है, नवाब बोला, देख लेते हैं, अभी सच सामने आ जाएगा। मैं शाहिद के पास होकर आता हूँ, अदनान बोला, उसे ये खबर भी दे दूँ। अदनान सीढ़ियों की तरफ़ बढ़ गया। तीन मंजिल की सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर मोमटी के हिस्से पर पहुँचा। वहाँ शाहिद गन थामे सतर्कता से बैठा था। गन का मुँह सीढ़ियों के ऊपर छत पर लगे लोहे के दरवाजे की तरफ़ था। उसने आठ पाकर गर्दन घुमाकर अदनान को देखा, फिर नज़रें लोहे के दरवाजे पर लगा दी। बोल अदनान, खुशखबरी है, भारत सरकार ने हमारी मांगें मान ली हैं। अदनान मुस्कुरा कर कह उठा। उसी कमरे में था खुराना। अदनान का दोबारा फ़ोन आने के बाद उसने मधुकर पांडे का नंबर मिलाया। चेहरे पर गंभीरता और व्याकुलता नाच रही थी। माथे पर तनाव में डूबी लकीरें नज़र आ रही थी। हाँ खुराना, मैं उन्हें ये, मैंने उन्हें ये कहकर रोका है कि उनकी मांगें मान ली गई हैं, खुराना ने फंसे स्वर में कहा। उधर से मधुकर पांडे ने गहरी सांस ली। मैंने उन्हें कहा है कि चार बजे तक उनके चारों साथियों को जेल से निकालकर सीमा पार करा दी जाएगी। वो माने तुम्हारी बातें? शक तो कर रहा है, परंतु मेरी बात माननी पड़ रही है, खुराना ने कहा। तीनों दलों से कह दिया ये? हाँ, परंतु दल नंबर तीन वाला मुझे गालियाँ दे रहा था कि वो अपने साथी बशीर को भी चाहता है वापस। मैंने उससे कहा कि उस पर सरकार सोच विचार कर रही है। अब तुम देवराज चौहान के बारे में बताओ। अब सब कुछ देवराज चौहान पर निर्भर है। अगर उसकी प्लानिंग फेल हो गई तो तुम्हें शाम तक एक्शन में आना होगा, यानी कि शाम तक कुछ हो जाएगा, करना पड़ेगा। इससे ज़्यादा मैं इन लोगों को नहीं रोक सकता। मैंने अपनी तैयारी पूरी कर रखी है। मधुकर पांडे का भिचा स्वर कानों में पड़ा। देवराज चौहान से तुम्हारी बात हुई? नहीं। उसे फ़ोन करो और उसका फ़ोन नंबर नहीं है मेरे पास, वही मुझे फ़ोन करता है। मधुकर पांडे की आवाज़ कानों में पड़ी। ओह, ये तो गलत हुआ। तुम्हें उसका नंबर लेना, शायद फ़ोन नहीं है उसके पास, वरना वो नंबर ज़रूर देता। मैं सबसे आगे चैनल के संपर्क में हूँ। वो पाकिस्तान के न्यूज़ चैनल ज़ीरो टीवी की हर तस्वीर, हर खबर को रिकॉर्ड कर रहे हैं और सुन रहे हैं। इंतज़ार करने के अलावा हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। उस तरफ से मधुकर पांडे की आवाज़ कानों में पड़ी। हमारे पास तीन चार घंटों का ही वक्त है। आतंकवादी सब्र खोते जा रहे हैं। उन्होंने बंधकों को मारना शुरू कर दिया तो ये बहुत ही बुरा हो जाएगा। वो तो निश्चिंत रहो खुराना। मधुकर पांडे गुर्रा उठा। अगर देवराज चौहान की तरफ से कुछ ना हुआ तो मेरे कमांडोज हरकत में आ जाएँगे। आतंकवादियों को बंधकों को मारने का मौका नहीं दिया जाएगा। मैं परेशान हूँ पांडे, तुम्हारी हालत मैं समझ सकता हूँ। निश्चिंत रहो, जहाँ तुम्हारा काम खत्म होता है वहाँ से मेरा काम शुरू होता है। मैं अपनी जिम्मेवारी पूरी तरह निभाऊंगा। दृढ़ता से भरी मधुकर पांडे की आवाज़ कानों में पड़ी।
तुम्हें हिम्मत दिखानी होगी पांडे। बातचीत खत्म हो गई। खुराना ने फ़ोन रखा ही था कि वो पुनः बज उठा। खुराना ने बात की, उधर से बताया गया कि आतंकवादियों के ठिकाने के बाहर खाना रखा जा रहा है। खुराना इस बात की खबर तीनों दलों को देने लगा। एक घंटे बाद लीडर का फ़ोन आया अदनान को। उस वक्त बंधकों के लिए खाना आ चुका था और वे खा रहे थे। बंधकों में से ही चार लोग सबको खिला रहे थे। वे खुश थे कि आतंकवादियों की मांगें सरकार ने मान ली हैं और शाम तक वे आज़ाद हो जाएँगे। अदनान ने बात की लीडर से। कहो लीडर, कुछ गड़बड़ है अदनान। लीडर की आवाज़ कानों में पड़ी। क्या? मैंने ये जानने की पूरी कोशिश कर ली कि क्या भारत सरकार तुम लोगों की मांगें मान रही है, परंतु कहीं पर भी मुझे या मेरे लोगों को हाँ जैसी स्थिति नहीं दिखी। इस बात की कहीं से हवा भी नहीं मिली। भारत सरकार गुपचुप ढंग से फालतू मत बोलो। सरकार काम इतने गुपचुप नहीं है, सरकारी काम इतने गुपचुप नहीं होते कि हवा भी ना उड़े। फिर मेरी पहचान के भी कुछ लोग सरकार में हैं। मैंने उनसे बात की तो वो कहते हैं कि उन्होंने तो ऐसी कोई बात सुनी नहीं। लीडर का गंभीर स्वर अदनान के कानों में पड़ रहा था। जेल के बाहर कई टीवी चैनलों और अखबार के रिपोर्टर टिके हुए हैं कि अगर भारत सरकार कैदियों को छोड़ती है तो वे उसे, वे उस वक्त को कैमरे में कवर कर सके, परंतु उनके पास ऐसी कोई खबर नहीं। वही तो मैं कह रहा हूँ, लीडर की सरकार गुप्त ढंग से ये सब काम, ये बात दोबारा मत कहना। लीडर का कठोर सर कानों में पड़ा। किसी भी देश की सरकार ऐसा काम कितना भी गुपचुप करे, खबर हवा के साथ थोड़ी तो बाहर निकलती। एक मिनट रुको। लीडर की तरफ़ से खामोशी छा गई। अदनान फ़ोन को कानों से लगाए खाना खाते बंधकों को देखने लगा। नवाब और खान गन थामे सतर्कता से बंधकों पर नज़र रख रहे थे। नवाब ने इशारे से पूछा कि क्या बात है? अदनान ने भी इशारे से बता दिया कि सब ठीक है। मिनट भर बाद लीडर की आवाज़ कानों में पड़ी। अदनान हम्म मुझे पक्की खबर मिली है कि भारत सरकार हमारे मांगे कैदियों को नहीं छोड़ रही। मुझे विश्वास नहीं होता। मैंने एक आदमी को तिहाड़ जेल पता लगाने भेजा था। उसकी पहचान है वहाँ। वहाँ जेल में बंद तौफीक, बंदू खान, रहमान और सुलेमान पिद्दा को भीतर बंद देखकर आया है। उसकी पहचान के पुलिस वाले ने बताया कि उन चारों को छोड़े जाने की कोई खबर नहीं है जेल में, बल्कि ऊपर से ये कहा गया है कि उन चारों पर लगातार नज़र रखी जाए। तो ये बात है, अदनान के दांत भिज गए। तुम लोगों को धोखा दिया जा रहा है। तो भारत सरकार कुछ करने वाली है? अदनान गुर्रा उठा। लगता तो यही है। मेरे ख्याल में कमांडोज कभी भी तीनों दलों पर हमला कर सकते हैं। अदनान के चेहरे पर दरिंदगी नाच उठी। पुनः गुर्रा उठा। इधर खाना भेज रहे हैं और हम पर हमले का भी प्रोग्राम बना रहे हैं। साले कुत्ते हरामजादे हिंदुस्तानी, कहते कुछ है, करते कुछ। सावधान हो जाओ अदनान, हम तैयार हैं लीडर। अगर कमांडोज तुम लोगों पर हमला करते हैं तो सबसे पहले तुम लोगों ने बंधकों को मारना है और कमांडोज से हार नहीं माननी। अपने को बचाओ और कमांडोज को मारो। फ़िक्र करने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं। मेरे आदमी भी हथियारों के साथ तैयार खड़े हैं। वो पूरी तरह तुम्हारी सहायता करेंगे। हारना नहीं है तुम लोगों ने। नहीं हारेंगे लीडर। दांत किटकिटा उठा अदनान। तुम सब पाकिस्तान के हीरो, सितारे हो पाकिस्तान के। अली को तुम सब पर बहुत विश्वास है। वो तो कब से तुम्हारी वापसी की राह देख रहा है। अगला काम उसने तैयार रखा हुआ है तुम्हारे लिए। तुम सबको देने के लिए नोटों के ढेर लगा रखे हैं उसने। खुश कर देना उसे तो वो तुम्हें खुश कर देगा। पाकिस्तान का सिर ऊँचा रखना।
अब हम हिंदुस्तानियों को सबक सिखाकर ही पाकिस्तान पहुंचेंगे। शाबाश। हो सकता है तुम में से एक आध मारा जाए, लेकिन फ़िक्र मत करना, जंग कुर्बानी मांगती है। ऊपर वाला उसे अपने सीने से लगा लेगा जो जान गंवा देगा। दोबारा फिर उसे पाकिस्तान में पैदा करेगा और अली जैसा कोई और उसे फिर पाकिस्तान का हीरो बनाने के लिए एक नई जंग की शुरुआत करेगा हिंदुस्तान से। पाकिस्तान हमेशा ज़िंदा रहेगा, लीडर। हाँ पाकिस्तान अमर है, उसे कोई नहीं मिटा सकता, परंतु हम हिंदुस्तान को मिटाकर ही दम लेंगे। अदनान ने फ़ोन बंद किया, धधक रहा था उसका चेहरा। लगे हाथों ही अदनान ने खुराना का नंबर मिला दिया। हेलो, आखिरकार खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। क्यों बे कुत्ते? अदनान गुर्रा उठा। तू हमें झूठ कहकर, हमें तसल्ली देकर हम हमला करवाने जा रहा है। क्या मतलब? तेरे जैसा कुत्ता मैंने कभी नहीं देखा। कम से कम पाकिस्तान में तो तेरे जैसा कुत्ता है ही नहीं। ऐसे कुत्ते हिंदुस्तान में ही होते हैं जिनमें से एक तू है। तू कुत्ता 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 है। बहुत बड़ा कुत्ता। पागलों की पागलों की तरह हो रहा था अदनान। वो चारों जेल में बंद हैं। हमारे लोगों ने ये बात पता कर। तो ये बात है, खुराना उधर से हंस पड़ा। तू हमला करवा, हम तैयार हैं और लाशें गिनना। ऐसा कुछ नहीं है। शक ने तुम्हारा दिमाग ख़राब कर दिया है। वो चारों अभी जेल में ही हैं। मैंने तुम्हें ये तो कभी भी नहीं कहा कि उन्हें जेल से निकाल लिया गया है। मैंने कहा कि भारत सरकार को के बड़े लोग जेल पहुँच गए हैं, जो कि उन्हें वहाँ से निकालकर विमान में बैठाकर कश्मीर ले जाएँगे। वक्त क्या हुआ है? तू हरामी, वक्त बता। बारह चालीस, गुर्राया अदनान। मैंने तुम्हें चार बजे तक का टाइम दिया है। विमान से कश्मीर तक का सवा डेढ़ घंटे का रास्ता है। उन्हें ले जाने के लिए एयरपोर्ट पर विमान तैयार करवाया जा रहा होगा। उन चारों को बड़े अधिकारी जेल से तब लेकर चलेंगे जब एयरपोर्ट पर विमान तैयार हो चुका होगा कि जाते ही उन्हें भीतर बैठाएँ और ले उड़े। सब कुछ बहुत ही गुप्त ढंग से हो रहा है तो मैं पहले ही बता चुका हूँ। किसी ने तुम्हारे कान भर दिए और तुम मुझे गालियाँ देने लगे। बेवकूफ़ हो तुम, कान के कच्चे हो। तुम ही सोचो कि क्या भारत सरकार इतना बड़ा रिस्क ले सकती है तुम लोगों पर हमला कराने का, जबकि तुम तीन दलों के बाद ढाई सौ लोग बंधक हैं। सरकार क्या चार लोगों के लिए उन्हें मरने देगी? घूम गया अदनान का सिर। चक्कर सा खा गया वो कि खुराना सही तो कह रहा है। लीडर को ही कोई गलत लगी होगी। सुन रहे हो मेरी बात? खुराना की आवाज़ कानों में पड़ी। अदनान का गुस्सा एकाएक हवा हो गया था। हाँ सुन रहा हूँ। अदनान ने गहरी सांस ली। अगर हमला ही करना होता तो वो तुम लोगों पर कब का हो चुका होता। खामा का उलट पुलट सोचकर अपना दिमाग खराब मत करो और किसी के बहकाने में मैं मैं भी ना आओ। सिर्फ़ यही याद रखो कि भारत भारत सरकार उन्हें छोड़ रही है, कश्मीर से सीमा पार करा रही है। सिर्फ़ यही सच है, चार बजे तक देख लेना। अदनान ने होठों पर जीभ फेरी, कुछ कहते ना बना। और गालियाँ देनी है या फ़ोन फ़ोन बंद करूँ? उधर से खुराना ने पूछा। अदनान ने पुनः गहरी सांस ली और फ़ोन बंद कर दिया। एक हाथ में गन, दूसरे में सैटेलाइट फ़ोन और वह बंदकों को खाना खाते देखने लगा। मस्तिष्क में उथल पुथल मची हुई थी। एक तरफ़ लीडर की बातें थीं, दूसरी तरफ़ खुराना की बातें। समझ नहीं पा रहा था कि क्या सच माने। तभी नवाब उसके पास पहुँचा। क्या बात है? अदनान ने नवाब को देखा।
दो पल तो समझ नहीं पाया कि क्या कहे, फिर क्या उठा। सब ठीक ही लगता है, वैसे जो हो रहा है वो मेरी समझ से बाहर है। क्या समझ से बाहर है? यही कि भारत सरकार हमारे कहने पर उन चारों को जेल से निकालकर सीमा पार पहुँचा रही है या नहीं। कभी ये बात झूठ लगती है तो कभी सच। लीडर कहता है कि ऐसा कुछ नहीं कर रही भारत सरकार। खुराना कहता है कि चार बजे तक वो सीमा पार पहुँच जाएँगे। चार बजे तक? हाँ ठीक है, चार बजे तक देख लेते हैं। चार बजने में कौन सी देर है? तीन घंटों की तो बात है। अगर भारत सरकार झूठ बोल रही है तो इन तीन घंटों में कमांडोज हम पर हमला कर सकते हैं। परवाह क्यों करता है? निपट लेंगे सालों से। नवाब ने तीखे स्वर में कहते हुए बंधकों को देखा, हम पर हमला किया तो साले बंधक तो गए। देख तो कैसे खाना खाने में लगे सिर पर नाचती मौत इन्हें दिखाई नहीं दे रही। कमीना कुत्ता, मेरी बात क्यों नहीं मान रहा? सैफ दांत पीस कर कह उठा, तू गुस्से में क्यों आता? मुझे बशीर चाहिए, वो हमारा साथी। खुराना कह तो रहा है कि बड़े अधिकारी बशीर को छोड़ने पर विचार कर रहे हैं, मिर्ज़ा ने समझाने वाले स्वर में कहा। उन्होंने हमारी मांग मान ली है तो तिहाड़ जेल से वे हमारे चारों साथियों को निकाल कर विमान में बैठाकर कश्मीर ले जा रहे हैं। वहाँ से उन्हें सीमा पार करा दी जाएगी। यही हमारी जीत है। उसके बाद हम वापस पाकिस्तान चले जाएँगे। और बशीर? सब्र रख, बशीर भी छूट जाएगा। सैफ उखड़ी निगाहों से मिर्ज़ा को देखने लगा। तेरे को एक एक बशीर की चिंता क्यों पड़ गई? वो हमारा साथी है। हमारे पास साथ पाकिस्तान से आया था। उसे वापसी पर भी हमारे साथ होना चाहिए। ये ज़रूरी तो नहीं कि ज़रूरी है। नहीं, मिर्ज़ा की आवाज़ में सख्ती आ गई। बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। हम दस लोग आए हैं। एक आध के साथ गड़बड़ भी हो सकती है। तू ये क्यों भूलता है कि हम दूसरे देश में घुसकर भारी गड़बड़ कर रहे हैं? सैफ कुछ ना कह सका फ़ौरन। इस काम के बाद पाकिस्तान पहुँच जाएँ, यही बहुत है। मिर्ज़ा शब्दों को चबा कर कह उठा। लीडर ने हमें पाकिस्तान पहुँचाने की जो प्लानिंग कर रखी है, वो कहीं गड़बड़ हो गई तो क्या होगा? ये सोच बशीर के बारे में मत सोच। लीडर की प्लानिंग गड़बड़ नहीं होगी। क्यों? वो समझदार है, उसने सब कुछ तैयार कर रखा है हमें पाकिस्तान पहुँचाने के लिए। चार बजे तक भारत सरकार उन सबको जेल से निकालकर सीमा पार करा देगी। उसके बाद लीडर हमें यहाँ से निकालेगा। मेरे ख्याल में रात तक हम भी पाकिस्तान। तभी सैटेलाइट फ़ोन बज उठा, चिड़िया चहक उठी। सैफ ने तुरंत बात की। सैफ, उधर लीडर था, सब कुछ कंट्रोल में है? एकदम से। मेरी बात सुनो। लीडर की आवाज़ कानों में पड़ी। भारत सरकार ने जेल में बंद हमारे चारों साथियों को सीमा पार करा देने का चार बजे का टाइम दिया है, परंतु मेरी जानकारी में भारत सरकार ऐसा कुछ नहीं कर रही। नहीं कर रही? सैफ के होठों से निकला। हाँ, वो चारों अभी भी जेल में है और ऐसी कोई खबर नहीं कि उन्हें निकाला जाएगा। तुम तुम कहना क्या चाहते हो? सैफ के दांत भिज गए। मेरे ख्याल में भारत सरकार तुम सब पर हमला करने का प्रोग्राम बना रही है। सैफ को काटो तो खून नहीं, होंठों से कोई आवाज़ नहीं निकली। लेकिन तुम लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं। जो मैंने कहा है वो मेरा ख्याल है। अगर हमला होता है तो डट कर मुकाबला करना, बंधकों को मार देना। तुम लोगों के पास इतना बारूद है कि फौज का मुकाबला कर सको। यह बुरी खबर है, सैफ के होंठों से निकला। मैंने तो सोचा था कि ऐसा कुछ नहीं होगा, सब बढ़िया चल रहा है। ये मेरा ख्याल है, शायद कुछ भी ना हो। अभी वो कैदी निकाले जाएँ और उन्हें सीमा पार पहुँचा दिया जाए, परंतु तुम लोगों को सावधान रहना। अगर हमला हो तो सबक सिखा देना हिंदुस्तान को। लीडर का तेज स्वर कानों में पड़ा।
ऐसा ही होगा। उसके बाद तुम हमें पाकिस्तान पहुँचा दोगे। पूरी तरह। मैंने तो कब से तैयारी कर रखी है तुम सबको पाकिस्तान पहुँचाने की। सैफ ने चैन की सांस ली। तुम और मिर्ज़ा सतर्क रहना, कहकर लीडर ने उधर से फ़ोन बंद कर दिया। सैफ ने फ़ोन वाला हाथ नीचे किया। क्या हुआ? पूछा मिर्ज़ा ने। कुछ समझ में नहीं आ रहा। लीडर कहता है कि भारत सरकार हम पर हमला भी करा सकती है चार बजे तक। ऐसा कहा उसने? मिर्ज़ा चिंतित हो उठा। हाँ और पाकिस्तान वापस पहुँचाने के बारे में क्या कहता? कहता है सारी तैयारी कर रखी है। सैफ ने मिर्ज़ा को देखा। चेहरे पर सोच के भाव थे। एक तरफ़ तो लीडर कहता है कि हम पर भारत सरकार कमांडोज द्वारा हमला करा सकती है। दूसरी तरफ़ लीडर कहता है कि हमें पाकिस्तान पहुँचाने की पूरी तैयारी कर रखी है। अगर बाहर कमांडोज का घेरा है तो लीडर हमें कैसे यहाँ से निकाल कर पाकिस्तान पहुँचाएगा? लीडर ने कुछ सोच रखा होगा कि मिर्ज़ा एकाएक सैफ के दांत बिछ गए। लीडर हमें धोखा दे रहा है, झूठी तसल्ली दे रहा है। मिर्ज़ा सैफ को देखने लगा। तू सोच कि बाहर कमांडोज हैं, ऐसे में लीडर कैसे हमें यहाँ से निकाल? बात तो तेरी ठीक है, मिर्ज़ा के होंठों से निकला। इसका मतलब हम बच नहीं सकते। सैफ के दांत बिछ गए, कमांडोज हमें मार देंगे, हम पाकिस्तान नहीं जा पाएँगे। लेकिन अली तो कहता है कि हम यहाँ से निकाल लिए जाएँगे। तू अली से बात कर, करूँ? हाँ हाँ कर। सैफ अली का नंबर मिलाने लगा। उसके होंठ भिचे हुए थे। मिर्ज़ा की हालत जुदा नहीं थी। सामने ही बंधक नीचे बैठे थे। मध्यम सी रोशनी में उनके चेहरे साफ़ नज़र नहीं आ रहे थे, परंतु तीन दिन की कैद ने उन्हें तोड़कर रख दिया था। वो समझ नहीं पा रहे थे कि आज़ाद हो पाएँगे या नहीं। सैफ ने फ़ोन कान से लगाया। दूसरी तरफ़ बैल जा रही थी। हेलो, तभी अली का स्वर कानों में पड़ा। जनाब, मैं सैफ। पहचान गया मेरे बच्चे। अली का मीठा स्वर कानों में पड़ा। तुम तीनों दलों के कारनामे मैं समाचारों में देख रहा हूँ। तुम सबने पाकिस्तान का सिर गर्व से ऊँचा कर दिया। अली खुश हुआ, मेरे बच्चे। शाम चार बजे तक भारत सरकार हमारे साथी, चारों साथियों को सीमा पार पहुँचा देगी। हाँ दल नंबर एक ने बताई ये बात। बहुत अच्छी खबर है ये। लीडर ने अभी मुझे बताया कि भारत सरकार हम पर कमांडोज द्वारा हमला भी करा सकती है। ये उसने इसलिए कहा कि तुम लोग सतर्क रहो। बाहर हर तरफ़ कमांडोज फैले होंगे जनाब। हाँ वो तो अपनी ड्यूटी करेंगे, लेकिन तुम लोगों की तरफ़ टेढ़ी आँख भी नहीं। जनाब, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बाहर कमांडोज हैं तो लीडर हमें यहाँ से कैसे निकालेगा? हेलीकॉप्टर द्वारा। हेलीकॉप्टर? हाँ लीडर ने बहुत पक्का इंतज़ाम कर रखा है। सिनेमा हॉल की छत पर पहुंचेगा हेलीकॉप्टर और तुम दोनों को लेकर उड़ जाएगा। मिनटों में तुम कमांडोज से दूर चले जाओगे। इस बारे में तुम फ़िक्र मत करो। जी जनाब, काम की तरफ़ ध्यान दो, मन लगा कर काम करो। जो लीडर का काम है वो उस पर छोड़ दो। बातचीत खत्म हो गई। सैफ ने फ़ोन वाला हाथ नीचे करके फ़ोन बंद कर दिया। यह हेलीकॉप्टर की क्या बात है? मिर्ज़ा ने पूछा। अली कहता है कि लीडर हमें हेलीकॉप्टर द्वारा निकालेगा। सिनेमा हॉल की छत पर आएगा हेलीकॉप्टर। मैं तो मैंने तो तेरे को पहले ही कहा था कि लीडर ने पक्का इंतज़ाम कर रखा होगा मैं निकालने के लिए, मिर्ज़ा क्या उठा। एक बजकर पंद्रह मिनट।
राजौरी पब्लिक स्कूल का लाइब्रेरी हॉल। दल नंबर दो, असलम नदीम आबू। बंधक खाना खा चुके थे, खाना अभी भी बचा हुआ था और असलम खाना खा रहा था। नदीम और आबू गने थामे बंधकों के बीच टहल रहे थे। खामोश रहो, आबू कह उठा, कोई बात ना करे। बंधक जोगी खाना खाने के बाद आपस में थोड़ी बहुत बात कर रहे थे, अब खामोश होने लगे। नदीम गन वाला हाथ हवा में लहरा कर ऊँचे स्वर में कह उठा, तुम सबके लिए खुशखबरी है, तुम्हारी भारत सरकार ने हमारी मांगें मान ली हैं। शाम चार बजे तक हमारा काम पूरा हो जाएगा और हम तुम सबको छोड़कर चले जाएँगे। तब तुम अपने अपने घर जा सकोगे। बंधकों के चेहरे पर खुशी दिखाई देने लगी, लेकिन तब तक शांति बनाए रखो, जैसे कि अभी तक बना रखी है। तुम सब बहुत समझदार हो, हमें खास परेशान नहीं किया तुम लोगों ने। जो भी हो, तुम लोग हमें बहुत याद आओगे। नदीम मुस्कुरा पड़ा, परंतु आँखों में वहशी चमक थी। नदीम की आबू के साथ नज़र मिली। आबू के होठों के बीच भी दरिंदगी की मुस्कान नाच रही थी। असलम खाना खाने में लगा था। क्या बात है, तू बहुत मज़े से खाना खा रहा है? अबू ने असलम से कहा। हिंदुस्तानी खाना बहुत मज़ेदार है, तुम भी खा लो, असलम ने कहा। मैं तो वापस पाकिस्तान पहुंचकर खाना खाऊँगा, हिंदुस्तान के खाने का तो स्वाद भी नहीं देखूँगा। बादाम काजू बहुत पड़े हैं हमारे पास। नदीम बोला, इस खाने को हम नहीं खाएँगे। तुम्हारी इच्छा, असलम खाना खाता रहा। लीडर से पक्की बात कर ली है ना कि हमें यहाँ से निकाल देगा? आबू ने पूछा। हाँ वो कहता है उस बात की फ़िक्र मत करो, ये उसकी जिम्मेवारी है, खाना खाते हुए असलम ने कहा। ये नहीं बताया कि कैसे निकालेगा हमें? वो कहता है कि ये मुझ पर छोड़ दो, हमें वो पाकिस्तान पहुँचा देगा। बाहर तो कमांडोज का घेरा है, आबू कह उठा। लीडर ने कोई इंतज़ाम कर रखा होगा, पक्का इंतज़ाम, नदीम ने कहा। लीडर कमाल का इंसान है। खाना खाते असलम मुस्कुराया, हर काम करने की हिम्मत रखता है। यूँ ही तो वाली के साथ नहीं है, दमखम रखता है लीडर। हम पाकिस्तान पहुँचेंगे तो हमारा कैसा स्वागत होगा? अबू मुस्कुराकर बोला, हीरो बन जाएँगे हम पाकिस्तान के। अली हमें जल्दी ही किसी नए मिशन पर भेजेगा। मैं तो सोच रहा हूँ कि अली से मिलने वाले सारे पैसों को बैंक में रख दूँगा और जब दूसरे मिशन से वापस आऊँगा तो उसके भी पैसे मिलेंगे, तब तक पैसों को इकट्ठे ही खर्च करूँगा। कितना मज़ा आएगा तब, असलम हंसकर कह उठा। तभी सैटेलाइट फ़ोन बजा, बज उठा। चिड़िया चहकने लगी। असलम ने खाना छोड़कर फ़ौरन बात की। दूसरी तरफ़ लीडर था। सब ठीक है? लीडर ने पूछा। हाँ सब ठीक। जब तक काम नहीं होता तब तक सब सतर्क रहो। कहीं भारत सरकार हमसे कोई चाल ना खेल रही हो। समझ गया। क्या तुम्हें लगता है कि हमारे साथ कोई चालाकी हो रही है? पता नहीं, परंतु हमें सतर्क रहना होगा काम होने तक। हम सतर्क हैं। कोई ख़ास बात होगी तो बताऊँगा। इसके साथ ही लीडर ने फ़ोन बंद कर दिया था। असलम ने सैटेलाइट फ़ोन रखा और पुनः खाने में व्यस्त हो गया। किसका था? नदीम ने ऊँचे स्वर में पूछा। लीडर का। कोई ख़ास बात नहीं थी, सब ठीक है, असलम ने सिर हिलाकर कहा। पाकिस्तान, मियांवाली शहर में अली का ठिकाना, वक्त दोपहर दो चालीस। अली अपने उसी कमरे में कुर्सी पर बैठा था। नज़रें बार बार टीवी पर जा रही थी, जहाँ सबसे आगे इंडिया का न्यूज़ चैनल लगा था और स्क्रीन पर बार बार उन जगहों पर तस्वीरें दिखाई जा रही थी जहाँ आतंकवादियों ने कब्जा कर रखा था और इस मामले के बारे में संवाददाता की आवाज़ सुनाई दे रही थी जो कि हालात के बारे में बता रहा था। अली की परेशानी की वजह यह नहीं थी। अली तो उस फ़ाइल के लिए परेशान था जिसे कि कुछ लोगों ने दाऊद खेल के ठिकाने पर हमला बोलकर वहाँ मौजूद सब लोगों को मारकर ले गए थे। उस फ़ाइल में उन दसों लड़कों के फॉर्म थे, जिन्हें दिल्ली भेजा था। अली समझ नहीं पा रहा था कि आखिर उस फ़ाइल को ले जाने वाला कौन हो सकते हैं। अभी तक उसके आदमियों ने कोई खबर नहीं भेजी थी, जिन्हें उन लड़कों के घर देखने भेजा था। ठीक इसी वक्त अली का सैटेलाइट फ़ोन बजने लगा। अली ने आगे बढ़कर फ़ोन उठाया और स्क्रीन पर आया नंबर देखा। वो लीडर के सैटेलाइट फ़ोन का नंबर था। हिंदुस्तान से लीडर बात करना चाहता था। कहो लीडर, अली ने कॉलिंग स्विच दबाकर फ़ोन कान से लगाया। खैरियत है पाकिस्तान में? खैरियत ही है, तुम सुनाओ, कोई नई बात? अली ने पूछा। मेरे ख्याल में हमारे लड़कों का खेल खत्म होने वाला है अली। उधर से लीडर की आवाज़ आई। वो कैसे? भारत सरकार ने उनसे कहा कि उनकी मांग मान ली गई है। उन चारों को जेल से निकालकर चार बजे तक सीमा पार करा दी जाएगी। परंतु ऐसा कुछ भी नहीं कर रही भारत सरकार। ये तुम कैसे कह सकते हो? वो चारों अभी तक जेल में बंद है और तीन बजने वाले हैं। मेरे ख्याल में तीनों दलों पर अब कमांडोज कभी भी हमला कर सकते हैं। हमारे लड़के कभी भी जान गंवाने वाले हैं। अली के होठों के बीच मुस्कान नाच उठी। वो जान नहीं गंवा रहे, शहीद होने वाले हैं। काम के दौरान जो मरता है, संगठन उन्हें शहीद कहता है। मैं जानता था कि उनका शहीदी अंत होगा। तुम ही कह रहे थे कि उन्हें वापस पाकिस्तान लाने की कोशिश करनी चाहिए। विस्तार से जानने के लिए पढ़ें अनिल मोहन का राजा पॉकेट बुक से पूर्व प्रकाशित उपन्यास बंधक। परंतु मैं जानता था कि ऐसा संभव नहीं होगा। जो हिंदुस्तान की सीमा के भीतर पहुंचकर इतना बड़ा हमला करेगा, वो भला ज़िंदा बचकर कैसे वापस आ सकता है? बेशक उन पर हमला ना भी किया जाए, तब भी वो ज़िंदा वापस नहीं आ सकते। शहीद होना अब उनकी किस्मत बन गई है। तुम्हारा कहना सही है, लेकिन लड़कों ने शानदार काम किया, हिला के रख दिया दिल्ली को। उनकी मौत के बाद शहीदों के रूप में उनकी तस्वीरें हम यहाँ लगाएँगे। नए भर्ती होने वाले लड़कों को उनकी तस्वीरें दिखाकर, उनकी कहानियाँ सुना सुनाकर उनमें जोश भरेंगे। फिर नए लड़के हिंदुस्तान जाकर हमला करेंगे। ये सिलसिला हम कभी ख़त्म नहीं होने देंगे लीडर। हिंदुस्तान दुश्मन है हमारा। हम उसे कभी चैन से नहीं रहने देंगे। जख्म और जख्म देते रहेंगे उसे। ऐसा ही होगा अली। हमारे लड़के मरने से पहले भी सैकड़ों को मार देंगे। वो किसी बंधक को ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। कमांडोज को भी मारेंगे। एक एक हिंदुस्तानी को ऐसा सबक सिखाएँगे कि दोबारा ऐसा मौका आया तो कोई सामने नहीं पड़ेगा। अली ने कहर भरे स्वर में कहा, लड़कों को मैंने ट्रेंड किया है, मैंने चुना है उन्हें, शेर हैं वो। अगर उन्होंने लड़ने की अपेक्षा हथियार डाल दिए तो? उधर से लीडर ने पूछा। कैसी बातें करता है लीडर? अली हंस पड़ा। मौत का खौफ बहुत बुरा होता है। जब लड़कों पर मौत का खौफ सवार हो जाएगा तो वो पागल हो जाएँगे। हर किसी को मारते चले जाएँगे। सिर्फ़ गोलियों की आवाज़ें और चीखें गूंजेंगी। ऐसा तब तक होगा जब तक लड़के ज़िंदा रहेंगे। जब वे मरेंगे तो हर तरफ़ लाशें ही लाशें होंगी। खून होगा, मौत होगी। दिल को दहला देने वाला नज़ारा सामने होगा। यही हमारी जीत होगी। परंतु हमारे चारों साथी नहीं छूट सके अली। हमने कोशिश तो की, भरपूर चेष्टा की। अब नहीं तो ऊपर वाला चाहेगा तो अगली बार कामयाब होंगे। अली ने हंसकर कहा, वैसे ये पक्की खबर है तुम्हारे पास कि वो चारों तिहाड़ जेल में ही हैं? पक्की खबर है।
कोई बात नहीं, लड़कों का फ़ोन आए तो उन्हें हौसला दो, तसल्ली दो और हिंदुस्तान के लिए उनके दिलों में मौजूद नफरत को हवा दो, ताकि मरने से पहले वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मारकर दिल्ली को हिला सकें। मैं चाहता हूँ कि हमारे लड़कों का दिल्ली पर यह हमला यादगार बन जाए। दिल्ली वाले कभी ना भूलें इस हमले को। टीवी देखते रहो अली, ये खेल अब कभी भी ख़त्म हो सकता है। बातचीत खत्म हो गई। अली ने सैटेलाइट एक तरफ़ रखा और नज़रें टीवी पर जा टिकी। आँखों में वहशी चमक थी, होठों पर मौत से भरी मुस्कान। लगता था जैसे अभी ठहाका लगा उठेगा। इसी पल अली का मोबाइल फ़ोन बजने लगा। हेलो, अली ने बात की मोबाइल पर। जनाब, उधर से एक आदमी की आवाज़ कानों में पड़ी। हमारे आदमी उन लड़कों में से छः के घरों में जा चुके हैं, परंतु उन छः घरों में एक भी नहीं मिला। आसपास के लोगों से पता चला कि कुछ लोगों ने ज़बरदस्ती उठाकर ले गए हैं। ये कब की बात है? अली का चेहरा कठोर हो गया। रात के किसी वक्त की। जो बचे हैं उनके घरों में भी हमारे आदमी पहुँचने वाले होंगे। कोई फ़ायदा नहीं। फिर भी मुझे उनके बारे में बताना। अली ने दांत भींच कर कहा और फ़ोन बंद कर दिया। उसे महसूस हो गया था कि कोई गड़बड़ हो रही है। वो समझ नहीं पाया। परंतु Mona Chaudhary का चेहरा आँखों के सामने नाच उठा कि कहीं सब, कहीं ये सब वो तो नहीं कर रही। जो भी लड़के, जो भी लड़कों के घर वालों को ले गया है, आखिर वो चाहता क्या है? इस्लामाबाद, वही बंगला जिसमें देवराज चौहान, उस्मान, Mona Chaudhary, महाजन, जैदी, वारिस और उन आतंकवादियों के परिवार वाले बंधक के रूप में वहाँ मौजूद थे। काम हो चुका था। जो रिकॉर्डिंग वे करना चाहते थे वो पूरी हो गई थी। उस्मान अपना सामान समेटकर वहाँ से जाने को तैयार था। वारिस तुम्हें छोड़ आएगा, देवराज चौहान ने कहा। शुक्रिया, उस्मान बोला। मेरा अकेले जाना ही ठीक है। कितनी देर में ये सब टीवी पर आने लगेगा? एक डेढ़ घंटे में, उस्मान ने कहा और अपने कैमरे और लाइटों के साथ चला गया। देवराज चौहान ड्राइंग हॉल में पहुँचा, जहाँ वो सब लोग मौजूद थे। Mona Chaudhary और जैदी वहाँ थे। महाजन बाथरूम में था। वारिस तो पहले की तरह कुर्सी पर बैठा हुआ था। अब तो हमें जाने दो, एक आदमी कह उठा। जैसा तुम चाहते थे हमने कर दिया है। अभी तुम लोगों को छोड़ा नहीं जा सकता। शायद रात तक छोड़ा जा सके, देवराज चौहान बोला। हमें भूख लग रही है। तुमने अभी तक तुमने हमें अभी तक कुछ भी खाने को नहीं दिया, एक औरत कह उठी। मेरे दोनों बच्चे भूख से बिलख रहे हैं, दूसरी औरत ने कहा। देवराज चौहान ने जैदी से कहा, तुम वारिस के साथ जाओ और इसके लिए, इनके लिए खाने का सामान, दूध, बिस्कुट जो भी ठीक समझो ले आओ। जैदी ने वारिस को देखकर कहा, चल हम बाज़ार चलते हैं। वारिस उठा और जैदी के साथ बाहर निकल गया। तभी Mona Chaudhary कह उठी, तुम जो चाहते थे वो काम हो गया, अब तुम्हें मेरी ज़रूरत तो नहीं? देवराज चौहान ने Mona Chaudhary को देखा, फिर मुस्कुराकर कह उठा, तुमने मेरा काम आसान कर दिया। हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी के काम को आसान करेगा ही, खास तौर से तब जब धरती पाकिस्तान की हो। देवराज चौहान मुस्कुराता रहा। मैं जा सकती हूँ? Mona Chaudhary ने पूछा। मैं कैसे कह सकता हूँ कि तुम जाओ, लेकिन तुम्हें अपना काम भी है। देवराज चौहान बोला, अगर मैं व्यस्त ना होता तो अवश्य तुम्हारा साथ देता पाकिस्तान की धरती पर। मुस्कुराई Mona Chaudhary. चलती हूँ, Mona Chaudhary ने कहा। वारिस को तीन लाख रुपए देने, मैं दे दूँगा। Mona Chaudhary और महाजन की नज़रें मिली। Mona Chaudhary ने देवराज चौहान से कहा, तुम अपना फ़ोन नंबर दे दो, मुझे ज़रूरत पड़ी तो तुम्हें फ़ोन कर लूँगी। बेबी, महाजन के होठों से निकला, हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
ज़रूरत पड़ सकती है। मोना चौधरी का स्वर शांत था। महाजन ने मुँह फेर लिया। देवराज चौहान ने मोबाइल नंबर बताकर कहा यह नंबर तब तक ही चलेगा जब तक मैं पाकिस्तान में हूँ। तब तक के लिए ही नंबर चाहिए मुझे। मोना चौधरी ने कहा और महाजन के साथ बाहर निकल गई। देवराज चौहान ने वहाँ बैठे लोगों पर नज़र डाली। एक कुर्सी खींच कर बैठा और मोबाइल निकालकर नंबर मिलाने लगा। फ़ौरन ही बैल गई, फिर रफ़ीक मीर की आवाज़ कानों में पड़ी। हेलो, रफ़ीक मीर, तुम देवराज चौहान हो? सही पहचाना। देवराज चौहान ने कहा, मैंने अपना काम पूरा कर दिया है, अब तुम्हारा काम बचा है। उस्मान कहाँ है? रास्ते में आ रहा है। कब तक टीवी पर सब कुछ आ जाना, आना शुरू हो जाएगा। उस्मान के मेरे पास पहुँचने के पैंतालीस मिनट बाद तुम हिंदुस्तान वालों से कह दो कि हमारी खबरों की रिकॉर्डिंग, ये काम वो लोग सुबह से कर रहे हैं। ओह, ये ठीक किया। मैंने सब तैयार कर रखा है कि ये खबर किस तरह दिखानी है। एक बात बताओ, क्या तुम्हें क्या लगता है कि ये खबर सुनकर आतंकवादी दिल्ली में हथियार डाल देंगे? कुछ खामोश रहकर देवराज चौहान गंभीर स्वर में क्या उठा। मैंने वो सब कर दिया है जो मेरे मन और दिमाग में था। आगे उसका क्या असर होता है मैं नहीं जानता, लेकिन असर ज़रूर होगा। वो असर हमारे हक में होगा, ये मैं नहीं जानता। तुम वहाँ पर टीवी खोल लो, देखो कि हम कैसे शानदार ढंग से इस खबर को देते हैं। बातचीत खत्म हो गई। देवराज चौहान ने दिल्ली स्थित मधुकर पांडे का नंबर मिलाया। हेलो, मधुकर पांडे की आवाज़ कानों में पड़ी। देवराज चौहान, तुम? मधुकर पांडे का बेचैनी भरा स्वर देवराज चौहान के कानों में पड़ा। अब हम आतंकवादियों पर हमला करने की रणनीति तैयार कर रहे हैं। हम शायद अगले एक घंटे तक तीनों जगहों पर धावा बोल देंगे। अपनी तैयारी पूरी कर लो, लेकिन जल्दी मत करो। जो मैं कर रहा हूँ उसका नतीजा भी देख लो। मुझे नहीं मालूम कि तुम क्या कर रहे। सुबह मैंने तुम्हें बताया था कि याद है मुझे, परंतु अभी तक तुमने जो कहा था वैसा कुछ भी नहीं हुआ। सबसे आगे चैनल वाले ज़ीरो टीवी लगाए हुए। अगले एक डेढ़ घंटे में वो खबर टीवी पर आनी शुरू हो जाएगी, देवराज चौहान ने कहा। ओह, पक्की बात कर रहे हो? ऐसे मौके पर मैं मजाक नहीं कर सकता मधुकर पांडे, पक्का ही कह रहा हूँ। एक डेढ़ घंटे तक? हाँ, परंतु इस बात पर भरोसा मत करना कि वो खबर देखकर आतंकवादी हथियार डाल देंगे। कुछ भी हो सकता है। तुम अपनी कमांडोज तैयारी पूरी पूरी कर लो। शायद कुछ ऐसी गड़बड़ हो कि तुम्हें आनन फानन हमला करना पड़े उन पर। तुम कोई नई मुसीबत तो खड़ी नहीं कर रहे? मैं सिर्फ वही कर रहा हूँ जो तुम्हें बताया है, परंतु इसके नतीजे के बारे में पक्का नहीं हूँ। दिमाग में यही रखो कि कुछ भी हो सकता है। बात हमारे हक में भी जा सकती है और खिलाफ भी। समझ रहा हूँ तुम्हारी बात। मधुकर पांडे का चिंतित स्वर देवराज चौहान के कानों में पड़ा, लेकिन हमें रिस्क लेना पड़ेगा। इसके अलावा हमारे पास कोई रास्ता भी नहीं है। हमें हर तरह की कोशिश करनी पड़ रही है। पता नहीं हम कामयाब भी हो पाते हैं या नहीं। ये मेरे इम्तिहान का वक्त है। आतंकवादियों से निपटने में जितनी देर हुई है, हो रही है, ऊपर वालों का उतना ही दबाव मुझ पर बढ़ता जा रहा है कि मैंने अब तक सब ठीक क्यों नहीं किया। कुछ करता हूँ तो बंदूकों की जान कर जाने का खतरा है, नहीं करता तो अभी बंदूकों की जान जाएगी। मैं तो जब ऐसा वक्त आए तो हर आदेश को त्याग कर अपने कर्म के रास्ते पर चलो। डकैती मास्टर मुझे समझा रहा है, रास्ता सुझा रहा हूँ, करना तो सब कुछ तुम्हें ही है। जो अभी टीवी पर आतंकवादियों को दिखाया जाएगा, अगर उसका कोई असर नहीं होता तो अब तुम्हें एक्शन में आना ही होगा।
देर करोगे तो आतंकवादी बंधकों को मारना शुरू कर देंगे। डरो मत, किसी भी बात से हालात का डटकर मुकाबला करो। ये बताओ कि जो आतंकवादी सिनेमा हॉल में मौजूद हैं, उन्हें टीवी पर आने वाली खबर कैसे दिखाओगे? उस सिनेमा हॉल में डिजिटल तकनीक से फ़िल्में दिखाई जाती हैं। सबसे आगे चैनल वालों से मेरी बात हो गई है कि वो उस हॉल के पर्दे पर डिजिटल तकनीक से वो सारी खबरें दिखा देंगे, परंतु एक घंटा देरी से वे देख पाएँगे, क्योंकि टीवी वालों को सिनेमा हॉल में पहुँचने में एक घंटा तो लग ही जाएगा। वो तुम देखो, अब जो करना है तुम्हें ही करना है। देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा और फ़ोन बंद करके जेब में रखकर कुर्सी से खड़ा हुआ और कमरे में एक तरफ़ पड़े टीवी को चलाया और उस पर हिंदुस्तान का सबसे आगे चैनल लगाकर कुर्सी की तरफ़ बढ़ा कि एकाएक नीचे बैठे दो व्यक्ति उठे और देवराज चौहान पर झपट पड़े। देवराज चौहान को अकेला पाकर उन्होंने उस पर काबू पा लेने की सोची थी। एक आदमी देवराज चौहान को लेता नीचे आ गिरा, दूसरा भी देवराज चौहान पर झपटा, परंतु तब तक देवराज चौहान संभल चुका था। अपने पर झपटते दूसरे आदमी के पेट पर जूते की जोरदार ठोकर मारी तो वो कराकर पीछे को जा गिरा। फिर देवराज चौहान ने अपने से लिपटे आदमी के सिर के बाल पकड़कर उसके चेहरे पर जोरदार घूंसा मारा तो वो चीख कर झटपटा उठा। तभी देवराज चौहान ने दो और आदमियों को उठते और अपनी तरफ़ लपकते देखा। दांत भींच कर देवराज चौहान ने अपने ऊपर पड़े आदमी को परे ढकेला और फुर्ती से जेब से रिवॉल्वर निकाल ली। रिवॉल्वर देवराज चौहान के हाथ में देखकर वे ठिठक गए। पहले वाले दोनों भी उठ खड़े हुए। रिवॉल्वर को अपनी तरफ़ तनी पाकर उनके चेहरों पर घबराहट नाच उठी थी, नाच उठी थी। देवराज चौहान के चेहरे पर कठोरता नाच रही थी। चलो पीछे। देवराज चौहान हाथ में दबी रिवॉल्वर हिलाता सख्त स्वर में क्या उठा। वे पीछे हट गए और घबराए से अपनी जगहों पर जा बैठे। देवराज चौहान उठ खड़ा हुआ। कठोरता ने अभी तक उसके चेहरे का साथ नहीं छोड़ा था। दोबारा ऐसी हरकत करने की किसी ने चेष्टा की तो गोली मार दूँगा, देवराज चौहान गुर्राया। सब सहमे से बैठे रहे। तुम लोगों को मेरे से कोई खतरा नहीं है, देवराज चौहान शब्दों को चबा कर कह उठा, लेकिन गलत हरकत करोगे तो मरोगे। सिर्फ़ रात तक तुम लोगों को यहीं पर इसी तरह बैठे रहना है, उसके बाद सबको आज़ाद कर दिया जाएगा। सिर्फ़ रात तक। हर कोई याद रखे और चंद घंटों का वक्त आराम से निकाल लो। सब चुप, डरे से बैठे रहे। देवराज चौहान ने रिवॉल्वर वापस जेब में रखी और कुर्सी पर जा बैठा। मुझे भूख लगी है, एक औरत कह उठी। खाना लेने गए आते ही होंगे वे, देवराज चौहान ने सख्त स्वर में जवाब दिया। मोना चौधरी और महाजन वहाँ से बाहर निकलकर आगे बढ़े तो महाजन क्या उठा। क्या बात है बेबी, तुम अचानक ही चलने को क्या उठी? हमें वापस हिंदुस्तान पहुँचना है, दिल्ली। दिल्ली? महाजन के होठों से निकला। वो अचकचा उठा। मोना चौधरी ने कुछ नहीं कहा। तुम तुम कहना क्या चाहती हो बेबी? महाजन। मोना चौधरी गंभीर स्वर में कह उठी। देवराज चौहान जो करना चाहता है उसका बहुत तगड़ा असर होगा आतंकवादियों पर। वो कैसे? जो लोग इस तरह दूसरों की जान लेने जाते हैं हकीकत में वो कमज़ोर होते हैं, एक दो को छोड़कर। ऐसे कमज़ोर लोग ये बात कभी भी सहन नहीं कर सकते कि कोई उनके परिवार वालों को यातना दे, तकलीफ दे। तुम्हारा मतलब है कि वे हथियार डाल देंगे? महाजन के ऑटो से निकला। मेरा यही ख्याल है। ऐसा ना हुआ तो?
ना हुआ तो मैं नहीं जानती, परंतु ऐसा होने की संभावना ज़्यादा। मान लो उन्होंने हथियार डाल भी दिए, लेकिन तुम क्यों दिल्ली पहुंचना चाहती हो? क्यों तुम वो आतंकवादी हथियार डालेंगे तो फिर क्या होगा? मोना चौधरी बोली, होना क्या है? पुलिस उन्हें गिरफ़्तार कर, उसके बाद क्या होगा? महाजन ने गहरी निगाहों से मोना चौधरी को देखा। कानून उन्हें सज़ा देगा, महाजन ने कहा, उन पर केस चलेगा। छः सौ सात सौ लोगों को मारा है उन्होंने, सब जानते हैं ये। ऐसे में उन्हें गिरफ़्तार करने की क्या ज़रूरत है? उन पर केस चलाने की क्या ज़रूरत है? सीधे ही उन्हें फांसी पर लटका दिया जाए? ये नहीं हो सकता। क्यों? हर देश में कानून होता है, कानून अपने ढंग से काम करता है। पहले अपराधी को अदालत में अपराधी सिद्ध किया जाता है, उसे बचाव का भी मौका दिया जाता है, उसके बाद ही उसे सज़ा दी जाती है। वही तो मैं कह रही हूँ कि जब सब जानते हैं कि वो छः सौ सात सौ लोगों के हत्यारे हैं तो कानून और अदालत वकीलों का ड्रामा क्यों? उन्हें तो सीधे सीधे मौत पर लटका देना चाहिए, मोना चौधरी ने होंठ भींच कर कहा। बेबी, स्पष्ट कहो, उन आतंकवादियों को हम सज़ा देंगे, इसी वास्ते हमें फ़ौरन दिल्ली पहुँचना है। हम सज़ा देंगे? महाजन चौका। हाँ, वे जब हथियार डालकर सामने आएँगे तो हम उन्हें शूट। ये क्या कह रही हो बेबी? तब वहाँ बहुत लोग, कितने भी लोग तब वहाँ क्यों ना हो, हम उन्हें उनके किए की सज़ा दे देंगे। ये संभव नहीं, महाजन ने इनकार में सिर हिलाया। जब तक हम दिल्ली पहुँचेंगे तब तक सब कुछ निबट चुका होगा। यहाँ से दिल्ली पहुँचने में हमें कम से कम बत्तीस से चौंतीस घंटे चाहिए। हम दस घंटों में दिल्ली पहुँच जाएँगे। छः घंटे सीमा पार करने के और फिर श्रीनगर से दिल्ली का प्लेन ले लेंगे। मोना चौधरी ने एक एक शब्द चबा कर कहा, सोच लो बेबी, आसान नहीं होगा ये काम, लेकिन हम कर लेंगे। सामने एसटीडी बूथ देखकर मोना चौधरी ठिठकी, फिर बोली, मैं अभी आई। वो बूथ की तरफ़ बढ़ गई। महाजन वहीं खड़ा रहा। दस मिनट में मोना चौधरी लौटी और वे पुनः आगे बढ़ गए। हमें एक कार किराए पर लेनी होगी मुजफ्फराबाद के लिए, जिस रास्ते से हम पाकिस्तान से जाएँगे। फ़ोन किसको किया? पारसनाथ को। दिल्ली में हमें जिन हथियारों की ज़रूरत होगी उसका इंतज़ाम पारसनाथ करके रखेगा। पारसनाथ की ज़रूरत है इस काम में, क्योंकि आतंकवादियों ने तीन जगह कब्जा किया हुआ है, तो हमें भी कुल तीन होना चाहिए। ये सब खतरनाक होगा। महाजन क्या उठा। इंडिया, दिल्ली, वक्त चार बजे। खुराना ने मधुकर पांडे को फ़ोन किया। बात हुई। अभी कुछ नहीं हुआ टीवी पर। अभी तो नहीं। मधुकर पांडे का गंभीर स्वर कानों में पड़ा। तुम देवराज चौहान पर ज़्यादा भरोसा नहीं कर रहे हो? खुराना, मधुकर पांडे का सर गंभीर ही था। देवराज चौहान मेरा कोई काम नहीं कर रहा, ना ही मैंने उसे कुछ करने को कहा है। वो अपनी समझ से काम कर रहा है, परंतु साथ में मुझे बताया भी जा रहा है कि वो क्या कर रहा है। उसका काम मेरे प्रोग्राम में शामिल नहीं है। मैंने अपनी पूरी तैयार मेरी अपनी पूरी तैयारी हो चुकी है, हर जगह बम फिट कर दिए गए हैं। मेरे कमांडोज एक्शन में आने के लिए तैयार बैठे हैं। मधुकर पांडे की आवाज़ पर आवाज़ में परेशानी के भाव भी शामिल थे। विस्फोटक कहाँ कहाँ लगाए हैं? खुराना ने पूछा। रॉयल नाइट क्लब की छत के दरवाजे पर और बाहरी प्रवेश द्वार पर, राजौरी पब्लिक स्कूल के लाइब्रेरी हॉल की खिड़की और बाथरूम पर, विकासपुरी सिनेमा हॉल के छह दरवाजे हैं। एक दरवाजे को छोड़कर बाकी हर दरवाजे को बारूद से पलों में उड़ाने का इंतज़ाम किया जा चुका है। सिर्फ मेरे इशारे का इंतज़ार है। मेरा सिर्फ एक इशारा।
तुमने ऊपर खबर कर दी कि तुम एक्शन लेने जा रहे हो? हाँ, ऊपर वालों को सब खबर है और वो भी समझ रहे हैं कि आतंकवादियों पर हमला करना ही करना ही है, करना ही पड़ेगा। तो देर क्यों लगा रहे हो? हमला कर देना। तुमने आतंकवादियों को चार बजे तक का वक्त दिया था, मधुकर पांडे बोला। हाँ, चार बज गए हैं। अब आतंकवादियों की व्याकुलता चरम सीमा पर पहुँच जाएगी। वो लोग परेशान होने लगेंगे, अपना संयम खोने लगेंगे। यह हालात साढ़े चार बजे तक या चार पैंतालीस तक हो जाएँगे और वही वक्त कमांडोज के हमले का होगा। अभी मुझे उनके फ़ोन आने शुरू हो जाएँगे। उन्हें ठीक से संभालना, आधा या पौन घंटा और निकालना। कहते कहते मधुकर पांडे ठिठका और कह उठा, एक मिनट रुको, मेरा दूसरा फ़ोन बज रहा है। खुराना कानों पर फ़ोन लगाए रहा। करीब दो मिनट बाद मधुकर पांडे का तेज स्वर खुराना के कानों में पड़ा। खुराना, देवराज चौहान ने कर दिखाया। क्या? खुराना के होठों से निकला। सबसे आगे न्यूज़ चैनल वालों का फ़ोन था। वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान के ज़ीरो टीवी पर उन सब आतंकवादियों के परिवार वालों को दिखाया जा रहा है। देवराज चौहान भी उस टीवी पर है। इस सारे मामले की वो रिकॉर्डिंग करके अपने चैनल पर दिखाने वाले हैं। वो कह रहे हैं कि हम ज़ीरो टीवी के इस वक्त की खबरों को सीधा ही टीवी पर दिखाने जा रहे हैं। ओह, ये तो इम्तिहान की घड़ी है। हमारा मकसद तभी हल होगा, जबकि आतंकवादी इस वक्त टीवी सबसे आगे चैनल देख रहा हूँ। मैं आतंकवादियों को फ़ोन करके सबसे आगे चैनल देखने को कह देता हूँ। खुराना की आवाज़ आई, परंतु सिनेमा हॉल में? उसकी तुम फ़िक्र मत करो। टीवी वाले सिनेमा हॉल के पर्दे पर भी सब दिखा देंगे एक घंटे बाद। मैं आतंकवादियों से बात करता हूँ। कहकर खुराना ने फ़ोन काटा और वहाँ मौजूद आदमी से कहा, सबसे आगे चैनल लगाओ। वो व्यक्ति उठा और टीवी की तरफ़ बढ़ गया। तभी खुराना के हाथ में दबा मोबाइल बज उठा। हेलो, खुराना ने बात की। चार बज गए। सैफ की आवाज़ कानों में पड़ी। हमारे साथी सीमा पार कर गए। मुझे यही खबर मिली है कि भारत सरकार के अधिकारियों के साथ वे चारों कश्मीर पहुँच गए हैं। अब उन्हें सीमा पार कराना ही बाकी रह गया है। एक घंटे तक ये काम हो जाएगा। अब तो बंधकों को छोड़ दो। बशीर को हमारे पास कब तक पहुँचाया जा रहा है? सैफ की आने वाली आवाज़ सख्त हो गई। हाँ, उसका भी फैसला ले लिया गया। वो भी एक सवा घंटे तक तुम्हारे पास होगा, खुराना ने कहा। नज़रें टीवी पर थी, जहाँ देवराज चौहान से वास्ता रखती कोई खबर नहीं आ रही थी। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि भारत सरकार ने हमारे चारों साथियों को सीमा पार करा दी है? इस बात की फ़िल्म बनाई जा रही है जो कि तुम्हें सिनेमा हॉल के पर्दे पर दिखा दी जाएगी। सिनेमा हॉल के पर्दे पर? वो कैसे दिखाओगे? जब दिखाएँगे पता चल जाएगा। एक घंटा अब तुम लोग इंतज़ाम करो, खुराना ने कहा और फ़ोन बंद कर दिया। सबसे आगे चैनल पर आतंकवादियों की रूटीन की खबरें आ रही थीं। खुराना ने रॉयल नाइट क्लब में मौजूद आतंकवादियों का नंबर मिलाया। दूसरी तरफ़ बेल जाने लगी। फिर अदनान की आवाज़ कानों में पड़ी, हेलो, चार बज गए हैं, खुराना शांत स्वर में बोला। मैंने चार बजे का वक्त दिया था। ये बात तो मुझे कहनी चाहिए। अदनान का कठोर सर कानों में पड़ा। हमारे जेल में बंद चारों साथी, उन चारों को तिहाड़ जेल से निकालकर भारत सरकार के अधिकारी कश्मीर जा पहुँचे हैं। कुछ देर पहले ही श्रीनगर के एयरपोर्ट पर उन सबको लेकर विमान उतरा है। एक घंटे में उन्हें सीमा पर करा दी जाएगी। तुम कोई चाल तो नहीं चल रहे?
हम चाल चलने की स्थिति में होते तो कब की चल चुके होते। खुराना का स्वर शांत था। वहाँ टीवी चल रहा है? हाँ, सबसे आगे चैनल पर टीवी लगा लो। वही है, लेकिन टीवी का हमसे क्या मतलब? बहुत जल्दी टीवी पर तुम लोगों के काम की खबर आने वाली है। वो घर खबर तुम लोगों के लिए ही है। क्या कहना चाहते हो? सबसे आगे लगाए रखो, तुम्हारे हर सवाल का जवाब अब वहीं पर मिलेगा। कड़क कर खुराना ने फ़ोन बंद कर दिया। वहाँ मौजूद आदमी खुराना से क्या उठा, क्या होगा टीवी पर? आप कैसी खबर की बात कर रहे हैं? मैं नहीं जानता, खुराना ने गंभीर स्वर में कहा। लेकिन देवराज चौहान नाम का आदमी पाकिस्तान में है, वही वहाँ कुछ कर रहा है। पता नहीं वो क्या कर रहा है, देखते हैं। उसी पल खुराना का फ़ोन बज, पुनः बजा। हेलो, चार बज गए। असलम की आवाज़ कानों में पड़ी। हमारे साथियों को सीमा पार पहुँचाया कि नहीं? वो कश्मीर पहुँच गए हैं, सीमा पार भी पहुँच जाएँगे। शायद कुछ ही देर की बात है। तुम्हारे वहाँ टीवी चल रहा है ना? अदनान ने कान से फ़ोन हटाया और नज़रें टीवी की तरफ घूमी। कुछ पलों तक तो वो टीवी स्क्रीन को देखता रहा। वहाँ पर वही आतंकवादियों की पुरानी खबरें बार बार दे रहे थे, वही दृश्य दिखाए जा रहे थे। क्या बात है? नवाब ने पास आकर पूछा। कुछ समझ में नहीं आ रहा। टीवी पर से नज़रें हटाता अदनान कह उठा, वो कुत्ता कहता है कि हम सबसे आगे न्यूज़ चैनल को देखें, वहाँ पर हमारे लिए कुछ आने वाला है। नवाब की नज़रें टीवी की तरफ गईं। हमारे लिए भला क्या आएगा टीवी पर? यही तो समझ में नहीं आ रहा। यही तो समझ में नहीं आ रहा। वो खामा खा भौंकता होगा, नवाब ने तीखे स्वर में कहा। हमारे चारों साथियों के बारे में क्या कहता? उन्हें कश्मीर पहुंचा दिए गए, जल्दी वे सीमा पार कर लेंगे। ठीक है, हमारा काम हो गया। तू लीडर को फ़ोन कर। नवाब ने सिर हिलाया। उसे सारे हालात बताओ और कहे कि हमें यहाँ से निकालकर पाकिस्तान पहुँचाने का काम शुरू कर दें। सामने खान गन थामे बंदूकों के बीच टहल रहा था। अदनान लीडर के नंबर मिलाने लगा। क्या हो रहा है? दूर से ही खान ने पूछा। बढ़िया है, हमारे चारों साथी कश्मीर पहुँच गए, नवाब बोला। शाहिद ऊपर है, उसे देखा और सुना दे खबर भी, खान पुनः बोला। एक मिनट, लीडर से बात होने वाली है, नवाब ने कहा। अदनान ने फ़ोन कान से लगा रखा था कि तभी लीडर की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। अदनान, मैं ही हूँ, खुशखबरी है, हमारे चारों साथी कश्मीर जा पहुँचे, कुछ देर में वो सीमा पार पहुँच जाएँगे। लीडर की आवाज़ नहीं आई। लीडर, सुन रहा हूँ। तुम्हें मेरी बात सुनकर खुशी नहीं हुई क्या? तुमने जवाब नहीं दिया? अदनान क्या उठा। बहुत गलत हो रहा है। लीडर की गंभीर आवाज़ कानों में पड़ी। गलत? क्या मतलब? भारत सरकार कोई चालाकी कर रही है तुमसे, झूठ बोल रही है, धोखा दे रही है। लीडर की आवाज़ में गंभीरता थी। हमारे चारों साथी अभी तिहाड़ जेल में बंद हैं। नहीं, असंभव, यह नहीं हो सकता। अदनान का मुंह खुला का खुला रह गया। यही सच है मेरे भाई, तुमसे झूठ बोला जा रहा है। लीडर की आवाज़ तीखी होती जा रही थी। मेरे ख्याल में भारत सरकार कुछ करने वाली है और तुमसे क्या कहा गया? अदनान तो हक्का बक्का खड़ा था। कहा गया है कि हम सबसे आगे न्यूज़ चैनल देखते रहें, हमारे काम की खबर आने वाली है। काम की खबर? हाँ। कैसी खबर? मैं नहीं जानता, लेकिन तुम्हारी बात से मैं अंदर तक हिल गया हूँ। क्या भारत सरकार हम पर हमला करने का इरादा रखती है? मुझे ऐसा, मुझे कुछ ऐसा ही लग रहा है। लीडर ने उधर से शब्दों को चबाकर कहा। अदनान सिर से पाँव तक कांप सा गया। हमारे वे चारों साथी अभी जेल में बंद हैं? अदनान ने सूखे होंठों पर जीभ फेरी। हाँ।
तुमसे कुछ समझने में भूल तो नहीं हुई लीडर? मैं तुम्हारी हालत समझ रहा हूँ अदनान। लीडर का कठोर सर कानों में पड़ा। इम्तहान के आखिरी वक्त पर खबर मिले कि पेपर कैंसिल हो गया तो विश्वास नहीं आता। लेकिन मैंने जो कहा है वही सच है। हमारे चारों साथी अभी भी जेल में बंद हैं। तुमसे झूठ कहा गया है कि उन्हें कश्मीर पहुँचा दिया गया है और सीमा पार कराई जा रही है। अब क्या होगा? अदनान के होंठों से निकला। घबरा गए? मैं परेशान हो गया हूँ तुम्हारी बात सुनकर। लाजमी है परेशान होना। लेकिन चिंता मत करो, मैं और मेरे साथी पूरी तरह तुम्हारे साथ हैं। मेरे आदमी बाहर ही फैले और कमांडोज पर नज़र रख रहे हैं। कोई गड़बड़ हुई तो वो सब संभाल लेंगे, परंतु तुम लोगों को हिम्मत नहीं हारनी है। हम भारत सरकार की चालाकी को सफल नहीं होने देंगे। कमांडोज हम पर हमला करने वाले हैं। तुम फ़िक्र क्यों करते हो? तुम लोगों के पास असला बारूद इतना है कि सबको ख़त्म कर सको, उन्हें हरा सको। मेरी बात को अच्छी तरह सुन लो कि जब भी तुम लोगों को लगे कि कमांडोज का हमला हो गया है तो सबसे पहले बंधकों को मारो। बंधकों की मौत का मतलब है भारत सरकार की हार। डट कर मुकाबला करो कमांडोज का। मेरे आदमी बाहर से कमांडोज पर हमला कर देंगे कि उन्हें अपनी जान बचाने का मौका भी नहीं मिलेगा और उसके बाद मैं तुम सबको यहाँ से निकाल लूँगा। अदनान ने सूखे होठों पर जीप फेरी। सुन रहे हो अदनान? हाँ हाँ सुन रहा हूँ। डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है तो डट कर मुकाबला करने की। समझ गया। अदनान के होंठ भिज गए। पर वो हमें टीवी पर देखने को क्यों कह रहे हैं? भारत सरकार का इरादा तुम लोगों को खामखा परेशान करने का है कि किसी तरह तुम लोगों का हौसला तोड़ें। भला टीवी में तुम लोगों के काम क्या आएगा? ये सब दिमाग ख़राब करने वाली बातें। मैं समझ गया। मैं फिर कहता हूँ कि तुम लोगों को हमला होने पर कमांडोज का डटकर मुकाबला करना है। ऐसा ही किया जाएगा। अदनान ने कहा और फ़ोन बंद कर दिया। चेहरे पर गुस्सा और परेशानी थी। अदनान ने नवाब और खान को पास बुलाया। मैं तुम लोगों को बुरी खबर देना चाहता हूँ। अदनान क्रूर सर में क्या उठा। भारत सरकार हमसे धोखा कर रही है। हमारे चारों साथी अभी भी तिहाड़ जेल में बंद है और हमें कहा जा रहा है कि उन्हें सीमा पर पहुँचाया जा रहा है। ये ये नहीं हो सकता। खान हक्का बक्का रह गया। ये हो रहा है, साले कुत्ते हैं हिंदुस्तानी। नवाब डांट किटकिटा उठा। तीनों की नज़रें मिली। लीडर से बात हुई अभी, वो भी परेशान है इस बात को लेकर। हम पर कमांडोज कभी भी हमला कर सकते हैं। हमें डट कर उनका मुकाबला करना है। लीडर के आदमी बाहर हैं और वे कमांडोज पर हमला करने को तैयार हैं। जब कमांडोज हम पर हमला करेंगे, मैं सब कमांडोज को मार दूँगा। नवाब दरिंदगी से कह उठा। जब कमांडोज हम पर हमला करें तो सबसे पहले हमें बंदकों पर गोली चलाएँगे। उन्हें ख़त्म कर देना है। अदनान की आवाज़ में वहशी भाव आ गए थे। भारत सरकार को यहाँ लाशें मिलनी चाहिए, लेकिन हम भी मारे जाएँगे, खान के होंठों से निकला। ये प्लान में शामिल नहीं था। हमें कुछ नहीं होगा। क्या मतलब? हमें कमांडोज का मुकाबला करते रहना है। लीडर के आदमी बाहर ही हैं। वो हमें यहाँ से निकाल ले जाएँगे और लीडर हम सबको पाकिस्तान पहुँचा देगा। बस हमें हिम्मत नहीं हारनी है। बाकी दलों के साथ क्या हो रहा है? नवाब क्या उठा? अदनान ने दोनों को देखा और परेशान स्वर में क्या उठा?
हमें इस वक्त दूसरों के बारे में नहीं, अपने बारे में सोचना चाहिए। अदनान के चेहरे पर क्रूरता के भाव थे। मैं ऊपर शाहिद के पास होकर आता हूँ, उसे सतर्क कर दूँ। मैं हथियारों और ग्रेनेडों को तैयार करता हूँ, नवाब गुर्राया। परंतु उन्होंने हमें सबसे आगे न्यूज़ चैनल देखने को कहा है। ये क्यों बोला? वो हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं खान। अदनान ने दांत पीसे, जो भी उनके मन में आता है कही जा रहे हैं। परंतु अब तक उनकी बातों में नहीं, परंतु अब हम उनकी बातों में नहीं आने वाले, क्योंकि हमें पता चल गया है कि हमारी मांगें नहीं मानी जा रही। इस बारे में हमसे झूठ बोला जा रहा है। हमारे चारों साथियों को सीमा पार नहीं भेजा जा रहा। भारत सरकार हम पर कभी भी कार्रवाई कर सकती है। पाकिस्तान ठीक कहता है कि भारत धोखेबाज देश है। इस देश पर विश्वास नहीं किया जा सकता। ये कहता कुछ है और करता कुछ है। तुम सब जंग की तैयारी कर लो। हमें ये जंग जीतनी है। हम अपना सिर्फ़ गर्व से ऊँचा करके पाकिस्तान पहुँचेंगे। अदनान ने कहा और ऊपर जाने वाली सीढ़ियों की तरफ़ बढ़ गया। नवाब मौत भरे अंदाज में हंसकर खान से कह उठा, अब आएगा मज़ा। हिंदुस्तानियों को ऐसा सबक सिखाऊँगा कि साले हमें कभी भूलेंगे नहीं। चार पैंतीस, दल नंबर दो, राजौरी पब्लिक स्कूल की लाइब्रेरी। सब बंधक शांति से बैठे हुए थे। उनके मन में यही बात चल रही थी कि कुछ ही देर बाद वे आज़ाद होने वाले हैं। इस मुसीबत से निकल जाएँगे। उनके पेट भरे हुए थे। खाना अभी भी बड़े बड़े बर्तनों में पड़ा था, परंतु किसी को अब भूख नहीं थी। वो यहाँ से निकलकर अपने प्रियजनों के पास पहुँच जाना चाहते थे। असलम एक हाथ में सैटेलाइट फ़ोन और दूसरे में गन थामे एक तरफ़ खड़ा था। रह रहकर उसकी निगाह टीवी की तरफ़ जा रही थी, जहाँ सबसे आगे चैनल चल रहा था। आबू असलम के पास पहुंचकर बोला, उसने बताया नहीं कि टीवी पर ऐसा क्या दिखाया जाने वाला है, जो उसने हमें देखने को कहा? ये नहीं बताया। आधे घंटे से ऊपर का वक्त हो गया है, खुराना का फ़ोन आए, परंतु अभी तक टीवी पर कुछ दिखाया नहीं। असलम ने कुछ नहीं कहा। दूर से बंदूकों के बीच मौजूद नदीम ने गन वाला हाथ हिलाकर ऊँचे स्वर में पूछा, सब ठीक है? जवाब में असलम ने गन वाला हाथ ऊपर किया मतलब कि सब ठीक है। तभी सैटेलाइट फ़ोन बज उठा, चिड़िया के चहकने की आवाज़ गूंज उठी। असलम ने कॉलिंग स्विच दबाकर बात की, हेलो, असलम। लीडर की आवाज़ गंभीर, लीडर की गंभीर आवाज़ कानों में पड़ी, तुम सब खतरे में हो, क्या मतलब? असलम के मस्तिष्क को झटका लगा। मुझे पूरा यकीन है कि भारत सरकार तुम तीनों दलों पर कमांडोज हमला करवाने जा रही है। होशियार हो जाओ। तुम तीनों दलों से कहा जा रहा है कि उन चारों को तिहाड़ जेल से निकालकर कश्मीर पहुँचा दिया गया उन्हें सीमा पार कराई जा रही है, जबकि हकीकत यह है कि वो चारों अभी भी तिहाड़ जेल में बंद है। असलम को पाँव तले से ज़मीन खिसकती महसूस हुई। नहीं, उसके होंठों से निकला। यह सच है। असलम से कुछ कहते ना बना। असलम के चेहरे के भाव देखकर सामने खड़े आबू के माथे पर बल पड़े। भारत सरकार तुम सबसे धोखा कर रही है। मैं तो पहले ही सोच रहा था कि इतनी आसानी से भारत सरकार ने तुम लोगों की बात कैसे मान ली, परंतु तुम में से किसी को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मेरे आदमी बाहर फैले हैं। कमांडो ने तुम पर हमला किया तो मेरे आदमी उन पर टूट पड़ेंगे एक एक को भून देंगे। लेकिन इस बीच तुम लोगों को हिम्मत नहीं हारनी है। कमांडोज का हमला होने पर तुम लोगों ने सब बंधकों को भून देना है, एक भी ज़िंदा ना बचे।
भारत सरकार को सबक सिखा देना है कि अच्छी तरह, भारत सरकार को सबक सिखा देना अच्छी तरह कि तुम लोगों से धोखा करने का अंजाम कितना बुरा होता है। वो सोचते हैं कि कमांडोज हमला करके तुम सबको मार के बंधकों को बचा लेंगे। उन्हें दिखाना है कि ऐसा सोचना उनकी भूल है, बहुत भारी भूल। समझ गए असलम? हाँ, परंतु मुझे अभी भी विश्वास नहीं आ रहा कि जो मैं कह रहा हूँ उस पर बिना सोचे विश्वास करो और वही करना जो मैंने कहा है। मैं समझ गया लीडर। दांत भिज गए असलम के। वो गुर्रा उठा। अगर हम पर हमला हुआ तो बंधकों को पहले मारा जाएगा। शाबाश, यही भारत सरकार के लिए सबक होगा। उसके बाद तुम सबको मेरे आदमी वहाँ से निकाल ले जाएँगे। इस बात का मैंने पक्का इंतज़ाम कर रखा है। तुम देखना भारत सरकार सिर्फ़ देखती रह जाएगी। हमें तुम पर और अली पर पूरा भरोसा है लीडर। असलम गुर्रा उठा। उसकी निगाह टीवी की तरफ़ गई। क्या बात है? आबू से रोका ना गया तो वो पूछ बैठा। परंतु असलम की निगाह तो टीवी पर टिक चुकी थी। तभी नदीम की आवाज़ गूंजी। टीवी देखना ज़रा, ये तो पाकिस्तान के ज़ीरो टीवी की तस्वीर है। ऊपर ज़ीरो टीवी लिखा भी है। आबू की नज़र फ़ौरन टीवी की तरफ़ गई। बंदक भी टीवी की तरफ़ देखने लगे थे। तुम्हारे सामने टीवी है लीडर? असलम ने अजीब से स्वर में कहा। हाँ तो देखो। कहकर असलम ने कान से फ़ोन हटाया और उसे बंद किया। नज़र टीवी स्क्रीन पर थी। सन्नाटा छा चुका था वहाँ। असलम ने आगे बढ़कर टीवी की आवाज़ कुछ तेज कर दी। टीवी की स्क्रीन पर देवराज चौहान का ढका चेहरा दिख रहा था। नाक तक कपड़ा बंधा था। सिर्फ़ आँखें, माथा और सिर के बाल नज़र आ रहे थे। वो कह रहा था, मेरा नाम देवराज चौहान है। हिंदुस्तान में मुझे डकैती मास्टर के नाम से जाना जाता है। डकैतियाँ डालना मेरा काम है। मैंने आज तक कितनी डकैतियाँ डाली इसका हिसाब नहीं है मेरे पास। इस वक्त मैं पाकिस्तान के ज़ीरो टीवी द्वारा आप सबसे बात कर रहा हूँ और यहाँ तक का मेरा सफ़र आसान नहीं रहा। ज़ीरो टीवी द्वारा मुझे अपना संदेश देने के लिए ज़ीरो टीवी के संवाददाता और कैमरामैन उस्मान भाई का अपहरण करके ज़बरदस्ती ये सब रिकॉर्ड करवाना पड़ा। इस तरह मेरे टीवी पर आने की वजह है दिल्ली पर हुआ पड़ा आतंकी हमला। मैं तब दिल्ली में ही था जब आतंकवादियों ने दिल्ली पर हमला किया और 600-700 मासूम लोगों को बेरहमी से गोलियों से भून दिया। और अब आतंकवादी तीन दल बनाकर दिल्ली के अलग अलग तीन जगहों पर कब्जा किए बैठे हैं और उनके पास कुल 250 के करीब बंधक हैं। मैं उन आतंकवादियों के नाम जानता हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरी बात वो दसों आतंकवादी सुने। टीवी पर मैं उनसे बात करने के लिए ही आया हूँ। उन आतंकवादियों के नाम है सैफ, मिर्ज़ा, आबू, नदीम, असलम, नवाब, खान, शाहिद और अदनान। ये लोग पाकिस्तान के ही हैं। मैं जानता हूँ कि इन्हें अली ने ही दिल्ली पर हमला करने के लिए तैयार करके भेजा है। क्षण भर ठिठक कर देवराज चौहान पुनः कह उठा, मुझे पूरा यकीन है कि ये आतंकवादी मेरी बात सुन रहे होंगे। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि मैं हिंदुस्तान का नामी डकैती मास्टर हूँ और खून खराबा करना मेरा शौक़ है। किसी की जान लेने में मुझे हिचक नहीं होती। मेरे खतरनाक किस्से हिंदुस्तान के अखबारों में अक्सर आते रहते हैं। तो मैं दिल्ली पर हमला किए आतंकवादियों से कह रहा हूँ कि मैं ये भी जानता हूँ कि वो तीन दलों में किस प्रकार बटे हुए हैं। एक दल ने साउथ एक्सटेंशन के रॉयल नाइट क्लब पर हमला कर रखा है।
उस दल में नवाब खान, शाहिद और अदनान है। दूसरे दल ने राजौरी पब्लिक स्कूल पर हमला करके लोगों को बंधक बना रखा है। उस दल में असलम, आबू और नदीम है। तीसरे दल ने विकासपुरी के सिनेमा हॉल पर कब्जा कर रखा है। इस दल में सैफ मिर्ज़ा और बशीर थे, परंतु बशीर पुलिस के हाथों में पड़ गया और इस दल में अब सिर्फ़ मिर्ज़ा और सैफ ही बचे हैं। नदीम हक्का बक्का सा पास आ पहुँचा था। ये क्या हो रहा है? नदीम ने अजीब से सर में पूछा। क्या पता क्या हो रहा है? नदीम के माथे पर बल दिखाई दे रहे थे। ये देवराज चौहान डकैती करने वाला आखिर कहना क्या चाहता है? असलम चीखा। सुनते रहो, नवाब कह उठा। मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। आखिर खुराना ने क्यों कहा कि हम इसे सुने? असलम शंका में फंसा था। तभी देवराज चौहान की आवाज़ फिर गूंज उठी। मैं दिल्ली में मौजूद हमला किए बैठे आतंकवादियों से कह रहा हूँ कि उन्होंने जो हमला किया है वो कुछ भी नहीं है। लाशें बिछाने को अपनी जीत न समझे। लाशों से कभी किसी का दिल नहीं जीता जा सकता। उनके हमले में भी दम नहीं है जो हमला मैंने किया है। उसे Sabse Bada Hamla कहा जाए तो गलत नहीं होगा। नवाब के होंठों से निकला। तो क्या डकैती मास्टर देवराज चौहान ने पाकिस्तान पर हमला किया है? सुनते रहो। अदनान के दांत भिचे हुए थे। सबकी निगाह टीवी स्क्रीन पर नज़र आते चेहरा ढांपे देवराज चौहान पर थी। बंधक लोग भी सब देख सुन रहे थे। उन दसों आतंकवादियों में से बशीर ही ऐसा है जिसका कोई परिवार नहीं है। वो दुनिया में अकेला और वही पुलिस के हाथ लगा, परंतु बाकी नौ के नौ आतंकवादियों के परिवार हैं। उनके माँ बाप, भाई बहन, भाइयों के बच्चे, यानी कि सबका कोई ना कोई है। और अब वो सब मेरे कब्जे में है। असलम का मुँह खुलता चला गया। नदीम उछल पड़ा। ये पागल क्या कह रहा है? आबू चीख उठा। हमारे परिवार वाले इसके कब्जे में? ये नहीं हो सकता, ये झूठ कह रहा है। नदीम चीखा। तीनों की फटी फटी निगाह टीवी स्क्रीन पर थी। देवराज चौहान की आवाज़ वहाँ सबको सुनाई दे रही थी। ये है मेरा Sabse Bada Hamla. तुम सबके परिवार, रिश्तेदार मेरे कब्जे में, मेरे रहमो करम पर है। मैंने उन सबको मौत की धार पर रखा हुआ है। देवराज चौहान का स्वर गंभीर और कठोर था। ज़ाहिर है कि तुम लोग ज़रूर अपने रिश्तेदारों माँ बाप, माई बहन, भाभी, बच्चों का हाल देखना चाहोगे और मैं भी दिखाऊँगा, ताकि तुम्हें मेरी बात का यकीन आ सके। अभी मैंने बहुत बातें करनी है, लेकिन उससे पहले ज़रूरी है कि पहले अपने परिवार के लोगों का हाल देख लो, बाकी बातें उसके बाद होंगी। नदीम, असलम और आबू काटो तो खून नहीं, स्तब्ध से खड़े टीवी को देखे जा रहे थे। फटी आँखें, रुकी साँसें, चेहरे पर क्रोध, अविश्वास और व्याकुलता के भाव थे। ये ये डकैती मास्टर पागल हो गया है, असलम चीखा। हमारे परिवार इसके पास कैसे हो सकते हैं? अली भला ऐसा क्यों होने देगा? नदीम गुर्राया। हम अली के काम पर हैं तो हमारे परिवारों का ध्यान रखना अली का काम है, आबू ने दांत भींच कर कहा। यह झूठ कहता है कि हमारे परिवार के लोग इसके पास। सबसे पहले मैं दल नंबर दो यानी कि असलम, नदीम और आबू के परिवार वालों का हाल दिखाता हूँ। स्क्रीन पर नजर आ रहे देवराज चौहान ने कहा। अगले ही पल स्क्रीन पर से देवराज चौहान गायब हो गया। वहाँ खाली स्क्रीन दिखने लगी। तीनों की फटी फटी निगाह टीवी स्क्रीन पर थी। वो वो हमारे परिवार वालों, परिवार को दिखाने को कह रहा, असलम बोला। ये ये क्या हो रहा है? नदीम गुस्से में चीख उठा। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा कि तभी सैटेलाइट फ़ोन बज उठा, चिड़िया चहक उठी। असलम, सॉरी, हेलो, असलम ने हाफते से अंदाज में बात की। नज़र टीवी पर थी।
टीवी देख रहे हो ना? दूसरी तरफ़ खुराना था। तुम हरामी कुत्ते! असलम गला फाड़कर चीख उठा। ये सब क्या हो रहा है? मतलब कि देख रहे हो। कहने के साथ ही उधर से खुराना ने फ़ोन बंद कर दिया था। छोड़ूँगा नहीं हरामजादे को, असलम चीखा। खुराना था। नदीम ने दांत किटकिटाकर पूछा हाँ वही कुत्ता। तभी स्क्रीन पर पचपन वर्ष की एक औरत दिखी। अम्मी? नदीम के होठों से निकला। उसका चेहरा फक पड़ने लगा। ये तेरी अम्मी है? असलम क्या उठा। परंतु नदीम फटी फटी आँखों से टीवी स्क्रीन को देखे जा रहा था। तभी नदीम को अपनी माँ कमरे के दरवाजे पर लटकी दिखाई दी। उसके दोनों हाथ ऊपर को थे। कलाइयों पर बंधी रस्सी को दरवाजे के दूसरी तरफ़ से किसी ने खींचकर पकड़ रखा था। वो चीख रही थी, तड़प रही थी। तभी देवराज चौहान ने उसकी टांगों पर ज़ोर का डंडा मारा। वो गला फाड़कर चीख उठी, अम्मी! नदीम चीखा। गुस्से में वो काँप रहा था, चेहरा सुर्ख हो उठा था। देवराज चौहान ने तीन चार डंडे मारे उसे। वो पीड़ा से गला फाड़कर चीखने लगी। ये देखते हुए आँखें लाल हो गई थी नदीम की। अगले ही पल नदीम काँप उठा। देवराज चौहान के हाथ में बड़ा वाला छुरा दिखाई देने लगा। टीवी में दिखाई दे रहे उसकी माँ भी छुरा देखकर पुनः चीखी और रोने लगी। देवराज चौहान चेहरे पर दरिंदगी समेटे पास पहुँचा और गले पर छुरा रख दिया। नहीं! नदीम के होठों से फटा फटा स्वर निकला। मेरी अम्मी को मत मारो, वो, वो मर जाएगी, मत। असलम और आबू बुत से बने टीवी पर आ रहे दृश्यों को देख रहे थे। तभी देवराज चौहान ने कैमरे की तरफ़ देखा। ऐसा लगा जैसे वो टीवी में से नदीम को ही देख रहा हो। छुरा नदीम की माँ की गर्दन पर था। क्यों नदीम? देवराज चौहान वहशी सर में बोला, मार दूँ तुम्हारी माँ को? नहीं, मत मारो, वो मेरी अम्मी है, वो। नदीम का सर थरथरा उठा। मेरे हाथ का हल्का सा झटका तुम्हारी माँ की गर्दन अलग कर देगा। देवराज चौहान गुर्राया, मत मारो। नदीम की साँसें तेज तेज चलने लगी थी। चेहरे पर पीड़ा और बेचैनी थी। तभी उसने देखा कि छुरा उसकी अम्मी की गर्दन से हट गया। नदीम को राहत मिली, परंतु टांगों में कंपन महसूस किया। बहुत हत्याएँ की है मैंने, देवराज चौहान टीवी में कह रहा था, परंतु तुम्हारी माँ और तुम्हारे परिवार वालों को मारकर जो आराम मुझे मिलेगा वो मैं बता नहीं सकता, क्योंकि इन्हें मारकर मुझे ऐसा लगेगा जैसे दिल्ली का बदला मैंने ले लिया। नीचे उतारो इसे। दरवाजे के पीछे से रस्सी, रस्सा ढीला किया तो उसकी माँ के पैर फर्श पर ला लगे, परंतु वह खड़ी न रह सकी और नीचे बैठती चली गई। उसी पल दरवाजे के पीछे से मुँह पर कपड़ा ओढ़े महाजन निकला और नदीम की माँ के हाथ खोल दिए। देवराज चौहान इस दौरान छुरा थामे खूंखारता भरे अंदाज में वहाँ टहलता रहा। उठो, महाजन की आवाज़ गूंजी। वो नदीम की माँ से कह रहा था। वो औरत उठी और आगे बढ़कर अपने पति, छोटे बेटे और बेटे की बेटी के साथ जा खड़ी हुई। अब्बा! नदीम के होठों से निकला। मेरे भाई बहन भी, उह! उन सबके पास जैदी चेहरे पर कपड़ा ढापे रिवॉल्वर थामे खड़ा था। देख लिया नदीम, तुम फंस चुके हो। तुम्हारा परिवार मेरे कब्जे में है। अली भी तुम्हारे परिवार को बचाने का दम नहीं रखता, जिसके इशारे पर तुमने दिल्ली पर हमला बोला। मेरा दिल तो कर रहा है कि मैं इन सबको तड़पा तड़पा कर बुरी मौत मारूं, परंतु मैं तुम्हें एक मौका देता हूँ कि अपने परिवार को चाहते हो तो बचा लो। दिल्ली में हथियार डालो और बाहर आकर खुद को कानून के हवाले कर दो।
नदीम सन्न रह गया। असलम और आबू की निगाह नदीम की तरफ़ गई। नदीम ने भी उन दोनों को देखा। कई पलों तक वहाँ खामोशी रही। उधर देवराज चौहान अपनी बातें कहे जा रहा था। तुम इसकी बातों में नहीं आओगे नदीम। आबू कह उठा। वो वो मेरे परिवार को मार। तुम डरो मत। आबू ने सख्त सर में कहा। वो सिर्फ़ धमकी दे रहा है। वो वो एकाएक नदीम के चेहरे पर कड़वी मुस्कान उभरी। क्या हुआ? आबू के माथे पर बल पड़े। अब तेरी भी बारी आएगी। तेरे घर वाले भी उसके पास। वो बकवास करता है। मेरे घर वाले उसके पास नहीं। उसी पल सैटेलाइट फ़ोन बज उठा। चिड़िया चहक उठी। फ़ोन असलम के ही हाथ में था। उसने बात की। हेलो, तुम लोग टीवी देख रहे हो? सबसे आगे वाला न्यूज़, सबसे आगे वाला चैनल? लीडर की आवाज़ कानों में पड़ी। हाँ वो नदीम भी देख रहा है। हाँ वो भी। नदीम को समझाकर उस पर काबू रखो, उससे गन ले लो। वह कहीं गुस्से में तुम लोगों को ही ना मार दे। ये हिंदुस्तान की चाल है, तुम सब में फूट डलवाने के लिए। उसकी बातों में मत फंसो। वो अपने को हिंदुस्तान का डकैती मास्टर के, यकीन मत करो उस पर। वो हिंदुस्तान का डकी, डकैती मास्टर नहीं, बल्कि हिंदुस्तान की चाल है। मुझे तो लगता है कि तुम्हें जो भी दिखाया जा रहा है वो नकली है, झूठ है। ये कैसे हो सकता है? नदीम ने अपने माँ बाप भाई बहन को पहचाना है। वो सब नकली कैसे हो तभी नदीम पास आया असलम के हाथ से सैटेलाइट फ़ोन लेकर लीडर से बात की। लीडर? ओ नदीम, कहो, मैं यही कह रहा था कि वो तुम्हारे परिवार वाले नहीं, नकली लोगों को पेश किया जा, अगर उन्होंने तुम्हारे परिवार वाले, तुम्हारे परिवार वाले दिखाए होते मौत के दरवाजे पर तो तब मैं तुमसे पूछता। नदीम, लीडर की आवाज़ कठोर हुई। गुर्रा मत, नदीम गुर्रा उठा, वरना तू पछताएगा लीडर। लीडर की आवाज़ नहीं आई, नदीम के दांत भिचे रहे। वो सब असली थे और मेरे परिवार वाले थे। उन्हें नकली कहकर हालात पर पर्दा मत डाल। नदीम खुंकारता बड़े स्वर में क्या उठा। मुझे तो हैरानी है कि वो डकैती मास्टर मेरे परिवार वालों तक कैसे पहुँच गया। उसे पता कैसे लगा कि मेरे परिवार वाले कौन हैं और वो कहाँ रहते हैं? बल्कि वो तो कहता है कि उसके पास हम नौ लड़कों के परिवार वाले ये सब कैसे हो गया? उनको हमारे परिवार वालों के बारे में किसने बताया? बात को समझो नदीम, ये हिंदुस्तान की चाल है जो हिंदुस्तान की चाल? सब कुछ मेरी आँखों के सामने है और तुम इसे हिंदुस्तान की चाल कह रहे हो? मेरे परिवार वाले मौत के मुँह में हैं, क्या तुम उन्हें बचा सकते हो? पाकिस्तान में अली ने डकैती मास्टर देवराज चौहान की तलाश शुरू। अभी तो तुम्हें, अभी तो तुम उन्हें नकली कह रहे थे, हिंदुस्तान की चाल कह रहे थे, अब कहते हो कि बहस मत करो नदीम, ये वक्त बहस का नहीं है। लीडर का झुंझलाहट भरा और कानों में पड़ा। तुम मेरे से चालाकी भरी बातें मत। तभी आबू का सर गूंजा। ओह, मेरी बहन, मम्मी, मेरा भाई और अब्बा भी। नदीम की निगाह टीवी पर स्क्रीन की तरफ़ उठी और फ़ोन पर कह उठा, अब टीवी पर आबू के परिवार को दिखाया जा रहा है, उसे भी कहना कि सब नकली है। इसके साथ ही नदीम ने सैटेलाइट फ़ोन बंद किया और आगे बढ़कर असलम को देते कहा, इस कुत्ते से दोबारा मेरी बात मत कराना, साला झूठा है। परंतु असलम की निगाह तो टीवी की तरफ़ थी। आबू इस तरह टीवी को देख रहा था जैसे किसी ने उसका खून निचोड़ लिया उसके माँ बाप, बहन भाई कमरे में फर्श पर पड़े थे और देवराज चौहान उन सबको मोटे डंडे से पीट रहा था। वो चीख रहे थे, तड़प रहे थे। तभी आबू ने एक डंडा अब्बा के गाल पर लगते देखा और अगले ही पल अब्बा के होंठ से खून निकलते देखा। आबू की आँखों में पानी चमक उठा। अब्बा, अम्मी! आबू रो पड़ा। असलम और नदीम की नज़रें आबू की तरफ़ उठी। असलम पुनः टीवी देखने लगा, जबकि नदीम जहरीले स्वर में कह उठा, क्यों आबू, तुम तो मुझे समझा रहे थे, अब अपने बारे में क्या कहते हो? नदीम, आबू तड़प कर बोला, वो मेरे अम्बी, अब्बा, बहन भाई को मार रहे। कोई बात नहीं, कुछ देर पहले देवराज चौहान मेरे परिवार को भी मार रहा था। नदीम कड़वे सर में क्या उठा। होंठ भीचे असलम टीवी को देख रहा था। क्यों असलम? नदीम व्यंग से बोला, तू क्या देख रहा है? अपने परिवार के दिखाई देने का इंतज़ार कर रहा हूँ। असलम दांत पीछे क्या उठा, ये देवराज चौहान बहुत ही ज़्यादा खतरनाक इंसान है। ऐसा इंसान मैंने पहले कभी नहीं देखा। लीडर तो कहता है कि हिंदुस्तान की चाल है, कड़वे स्वर में बोला नदीम। यह हिंदुस्तान की चाल नहीं है। आबू आंसू से भरी आंखें साफ करता कह उठा, जो हम देख रहे हैं वो हकीकत है। और असलम ठीक कहता है कि देवराज चौहान बहुत खतरनाक इंसान है, वरना ये सब करने की कोई साधारण इंसान नहीं सोच सकता। उसने तो ये सब कर भी दिखाया है। हैरानी है कि हमारे परिवार को, परिवारों को कैसे खोज लिया कि वो कहाँ रहते हैं। अली ने कोई गलती की है। असलम दांत भीचे क्या उठा। अली ने हमारे पते से अली जानता था, अली नहीं कोई। तभी सबकी निगाह टीवी पर जा टिकी। देवराज चौहान कह रहा था, आबू ने देख लिया अपने परिवार का हाल। देवराज चौहान के हाथ में छुरा दबा था। वो आगे बढ़ा और छुरा आबू के परिवार वालों की गर्दनों पर बारी बारी रखता कह उठा, इन सब की गर्दनें काटने में मुझे खुशी होगी। आबू ने सूखे होठों पर जीभ फेरी और होठ भींच लिए। परंतु एक मौका दे रहा हूँ आबू के परिवार की जान बचाने का। आबू से कह रहा हूँ मैं, अपने हथियार फेंक कर बाहर आकर खुद को कानून के हवाले कर दे। इसी शर्त पर तुम्हारे परिवार को जिंदा छोड़ा जा सकता है, वरना कुछ देर बाद तुम अपने परिवार को मरते देख लोगे। ये धमकी नहीं है। जब मेरे हाथों तुम सबके परिवार के लोग मरेंगे और तुम लोग देखोगे तो समझ जाओगे कि ये धमकी नहीं है। दरिंदगी से भरा था देवराज चौहान का स्वर। आबू के शरीर में ठंडी लहर दौड़ती चली गई और अब असलम के परिवार की बारी है, देवराज चौहान बोला। इसके साथ ही स्क्रीन पर से देवराज चौहान की तस्वीर गायब हो गई। सब अक्के बक्के रह गए। बंधक भी अपनी जगह पर बैठे अवाक से ये सब देख रहे थे। गहरा सन्नाटा था वहाँ। सुना असलम? नदीम व्यंग से बोला, अब तुम्हारा परिवार दिखाएगा देवराज चौहान। असलम की आंखों में क्रूरता नाच रही थी। उसने लीडर को फोन मिलाया। ये सब क्या हो रहा है लीडर? असलम गुर्राया। मेरी खुद समझ में नहीं आ रहा कि ये देवराज चौहान इस मामले में कहाँ से। मैं पूछ रहा हूँ कि देवराज चौहान हमारे परिवार तक कैसे पहुँच गया? हमारे पते तो अली के पास थे। इस बारे में मैं क्या कह सकता हूँ? कम से कम ये तो कह सकता हूँ कि अली तुम सबके पते किसी को नहीं देगा। किसी ने तो हमारे परिवार को, परिवारों के पते देवराज चौहान को दिए हैं, तभी तो वो ये सब करने की स्थिति में हुआ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं Sabse Bada Hamla के अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।